Hello everyone, welcome to Banking Mentors. I am Yogendra Sahu और मैं पिछले चार सालों से बैंकिंग एक्सपीरियंस को रीजनिंग पढ़ा रहा हूँ। आज यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं RRB PO 2019 का प्रीलिम्स का पेपर। क्लियर? जैसे कि हम सबको पता है कि आरआरबी ने अपना नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है और जैसे कि अगर आप फ्रेशर हैं, अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप स्केल वन जिसको हम बोलते हैं पीओ और ऑफिस असिस्टेंट जिसको हम बोलते हैं क्लर्क, इसके फॉर्म आप फिलअप कर सकते हैं। और स्केल टू और स्केल थ्री की अगर हम बात करें तो इसके लिए एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर आप पहले किसी बैंक में या कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में काम किए तो यहाँ पर दो स्केल टू या स्केल थ्री के फॉर्म आप फिलअप कर सकते हैं। और अगर आप फ्रेशर हैं तो पीओ और क्लर्क के फॉर्म फिल कर सकते हैं। एक जुलाई से यहाँ पर एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और 21 जुलाई तक लास्ट डेट है, तो होप सो आप यहाँ पर फॉर्म जल्दी से जल्दी भर लें। चलिए अब यहाँ पर हम बात करते हैं सबसे पहले कट ऑफ की। तो स्टेट वाइज कट ऑफ है आरआरबी ऑफिसर स्केल वन का। अगर यहाँ पर मैं बात करूं आरआरबी का प्रीलिम्स का यहाँ पर पैटर्न की, तो देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए ये जो प्रीलिम्स का पैटर्न है तो टोटल हमारे पास टोटल 80 क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें रीजनिंग के चार, चालीस क्वेश्चंस होते हैं और क्वांट के 40 क्वेश्चंस होते हैं। ओवरऑल टाइमिंग आपको 45 मिनट्स मिलता है। क्लियर? अब 45 मिनट में आपको अगर मैं बात करूं तो आराम से 65 तक के क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सकते हो। 65 टू 70 क्वेश्चंस तक भी आप यहां पर सॉल्व कर सकते हो, बट उसके लिए आपको स्पीड और एक्यूरेसी इंपॉर्टेंट है। स्पीड और एक्यूरेसी क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पर 45 मिनट्स मिलते हैं यार हमारे पास। और अगर आप कट ऑफ की बात करें तो देखिए छत्तीसगढ़ में लास्ट ईयर कट ऑफ कितना गया था, 55.5। अगर यहीं पर मैं बात करूं मध्य प्रदेश में कट ऑफ कितना गया था, 54.7। महाराष्ट्र में कट ऑफ कितना गया था, 56। ओडिशा में कट ऑफ कितना गया था, 55.75। मतलब अगर हम देखें तो सब में 55 से ऊपर यहाँ पर कट ऑफ गया है। और कुछ ऐसे भी स्टेट्स हैं जैसे उत्तराखंड की बात कर लें, जैसे पंजाब की बात कर लें, जैसे हरियाणा की बात कर लें, तो यहाँ पर आपका 63 से 65 कट ऑफ गया है। क्लियर? मतलब 65 तक का कट ऑफ भी जा सकता है। ऐसा जरूरी नहीं है कि इस साल यहाँ पिछले साल कट ऑफ जो है छत्तीसगढ़ का 50.56 गया था तो इस साल इससे कम होगा, इसके आसपास ही होगा, ऐसा जरूरी नहीं है। हो सकता है इंक्रीज हो जाए, हो सकता है डिक्रीज भी हो जाए, वो पेपर के पैटर्न के डिपेंड, उस पर डिपेंड करता है। क्लियर? और नंबर ऑफ वैकेंसीज पे भी यहाँ पर कट ऑफ जो है यहाँ पर डिसाइड किया जाता है। तो यहाँ पर मैंने फैक्टर्स जो है कि कट ऑफ कैसे यहाँ पर डिसाइड किया जाता है, ये मैं जब आरआरबी का नोटिफिकेशन जब रिलीज हुआ था तो जो मैंने वीडियो यहाँ पर रिलीज किया था उसमें मैंने ये सारे चीज बहुत अच्छे से डिस्कस किया था। तो आप यहाँ पर कट ऑफ देख सकते हो 2019 का भी और 2018 का भी है। क्लियर? जैसे यहाँ पर 2018 में अगर आप बिहार का देखें तो देखिए 45 गया था और डायरेक्ट अगर हम बात करें 2019 में तो 58 चला गया, मतलब डायरेक्ट कितना इंक्रीज हो गया, 13।
किसी किसी स्टेट में आपको डिक्रीज होते हुए भी दिखेगा, किसी किसी स्टेट में इक्वल भी होगा। तो यहाँ पर कट ऑफ जो है ना वो हमेशा सेम रहेगा, ऐसा कुछ नहीं है। क्लियर? चलिए, तो ये तो हो गया कट ऑफ। और यहाँ पर स्पीड और एक्यूरेसी में खास ध्यान रखना है आपको। स्पीड तो होना ही चाहिए, और स्पीड के लिए आपको क्या करना है तो वो है डेली मॉक टेस्ट दिलाना है आपको, और डेली अच्छे लेवल के क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम्स में एग्जैक्टली पूछे जाते हैं, और वो कैसे पता चलेगा, जैसे कि ये वीडियो देख रहे हैं आप, प्रीवियस ईयर पेपर का यहाँ पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। इससे आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस आपके पास पूछे जाते हैं। क्लियर? तो ऐसे ही क्वेश्चंस आपको यहाँ पर प्रैक्टिस करना है, तब आपकी स्पीड जो है वो इंक्रीज होगी। और एक्यूरेसी पे ध्यान रखना है, ऐसा नहीं कि एक आप 45 मिनट में 70 क्वेश्चन सॉल्व कर ले रहे हैं, बट इसमें से 10 क्वेश्चन गलत हो गए 60 ही एक्यूरेसी है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। स्पीड एंड एक्यूरेसी दोनों बराबर होना चाहिए, जितने क्वेश्चन आप बना रहे हो उतने एक्यूरेट होने चाहिए। क्लियर? तो प्रीलिम्स में टोटल 80 क्वेश्चन आते हैं, 45 मिनट्स मिलता है, रीजनिंग में 40 और क्वांट में 40। चलिए अब यहां पर हम बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए क्या गिवन है। तो स्टेट यहां पर अगर मैं देखूं तो ये ये जो है मेरा इनइक्वालिटी से क्वेश्चन है। क्लियर? इनइक्वालिटीज से क्वेश्चन है। अब इनइक्वालिटीज की अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहां पर स्टेटमेंट अगर देखूं तो देखिए यहां पर सेमी कॉलम वाला क्वेश्चन है। ठीक है, अब सबसे पहले हम कंक्लूजन देखते हैं, स्टेटमेंट नहीं देखते, हम कंक्लूजन देखते हैं। कंक्लूजन में क्या लिखा है, W is greater than A। अब हमको ये चेक करना है ये सही है कि गलत है। क्लियर? अब W से A मुझे चेक करना है, तो मैं यहां पर क्या करूंगा, पाथ डिसाइड करूंगा कि W से A कैसे पहुंचूंगा। मेरा तरीका देखिए, ऐसे क्वेश्चन जो है ना, एक एक क्वेश्चन 15 से 20 सेकंड के अंदर सॉल्व होते हैं। अगर यहां पर देखा जाए ना तो जैसे अगर चार क्वेश्चन आया, एक मिनट के अंदर आप चार क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, एक से डेढ़ मिनट, उससे ज्यादा लग ही नहीं सकता ऐसे क्वेश्चन में। क्लियर? अगर यहीं पर बात करूं कि W से A मुझे पाथ डिसाइड करना है, तो W से A कैसे पहुंचूंगा? देखिए यहां पर है A और यहां पर है W। जैसे मैं जाऊंगा W से पहले जाना पड़ेगा मुझे W से D, तो कुछ इस तरीके से जाऊंगा W से D। फिर मैं जाऊंगा D से N, तो कुछ इस तरीके से जाऊंगा। देखिए ये एरो डाल रहा हूं मैं, क्लियर? मतलब W से स्टार्ट किया, D की तरफ गया, फिर D से N की तरफ गया, फिर N से मैं A की तरफ गया। ठीक है, ये उनको समझ में आएगा जो इससे पहले इनइक्वालिटीज पढ़ चुके हैं। और ये वीडियो उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए जो यहाँ पर ऑलरेडी उनका कॉन्सेप्ट जो है वो एक्चुअल में क्लियर है, तभी तो आप यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। और अगर आपको ये चीज समझ नहीं आ रहा है तो आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर नहीं है, इसलिए सबसे पहले आप यहाँ पर अपना कॉन्सेप्ट क्लियर किए करिए, बेसिक्स आप अच्छे से पढ़िए, उसके बाद ये वीडियो देखना। चलिए अब मैं यहाँ पर बात करता हूँ W से A कैसे पहुंचेंगे। तो W से पहले D जाना पड़ेगा, देन D से N जाना पड़ेगा, देन N से A जाना पड़ेगा। मैं पहुंच गया। अब देखिए क्या होता है, जब मैं यहाँ पर सेम डायरेक्शन में जाता हूं तो मेरा सिंबल जो है ना वो सेम रहता है, सिंबल जो है सेम रहता है। और जब मैं रिवर्स डायरेक्शन में जाऊंगा तो सिंबल को मैं रिवर्स कर दूंगा। कैसे? जैसे A is greater than B, B is greater than C है। क्लियर? अगर मुझे A से C तक अगर जाना है तो मेरा A से B जाऊंगा, B से C, तो ये सेम सेम डायरेक्शन हुआ, ये सेम डायरेक्शन हुआ A से B, क्योंकि हम हमेशा लेफ्ट साइड से यहां पर देखते हैं, तो लेफ्ट से A से B, B से C, तो सेम डायरेक्शन है तो सिंबल भी सेम रहेगा। तो बीच में क्या क्या सिंबल रहेगा, ग्रेटर और ग्रेटर। जब दोनों ग्रेटर हैं तो ग्रेटर को यहां पर हम प्रेफरेंस दे देते हैं, इसलिए ये सही हो जाता है। क्लियर?
बट जैसे मुझे सी से ए यहाँ पर अगर कंक्लूजन दे दिया जाए, क्लियर, तो सी से ए अगर मुझे चेक करना है तो मैं सी से ए कैसे जाऊंगा, सी से बी जाऊंगा, बी से ए जाऊंगा। अब देखिए जब सी से बी गया तो रिवर्स करना पड़ जाए मुझे, मतलब क्या बोलना चाह रहा हूं, तो जैसे सी यहाँ है, फिर यहाँ पर है बी, फिर यहाँ पर ए। यहां पर अगर सी से बी जा रहे हो तो किसके तरफ माउथ है, ओपन किसके तरफ है माउथ, बी के तरफ, तो मुझे बी के तरफ माउथ करना पड़ेगा। मतलब यहां पर ग्रेटर था उसको मैं यहां पर क्या किया, लेसर। और यहां पर ए से बी माउथ किसके साइड ओपन है, ए के साइड, तो मुझे ए के साइड ओपन करना पड़ेगा। मतलब यहां पर ग्रेटर था और यहां पर मैं क्या यूज कर रहा हूं, लेसर। क्लियर, तो कुछ इस तरीके से। अब देखिए डब्ल्यू से डी जाऊंगा, फिर डी से एन जाऊंगा, फिर एन से ए जाऊंगा। तीनों में मैंने क्या किया, रिवर्स डायरेक्शन। यहां पर मेरा डायरेक्शन पूरा का पूरा क्या था, रिवर्स। तो यहां पर हमारा आंसर क्या आएगा, देखिए डब्ल्यू से जब हम ए की तरफ गए तो डब्ल्यू से पहले गया डी, डी से मैं गया एन, एन से गया ए। ये सब लिखने की जरूरत नहीं है, ये मैं एक्सप्लेन करने के लिए बता रहा हूं, एग्जाम में हम ऐसे नहीं करेंगे। तो W से D तो ये हो जाएगा W के तरफ माउथ, मतलब यहां पर लेसर था उसको हम ग्रेटर कर देंगे। फिर D से N गए, फिर यहां पर लेसर है उसको क्या करना पड़ेगा, ग्रेटर। फिर N से A गए, हम यहां पर क्या है लेसर, तो उसको फिर क्या करना पड़ेगा, ग्रेटर। अब देखो तीनों ग्रेटर हैं, तो जब ग्रेटर रहते हैं तो हम सिंबल प्रेफरेंस इसको देते हैं ग्रेटर को ही, मतलब ये डेफिनेटली क्या हो जाएगा, ट्रू। अब देखिए एग्जाम में जैसे रहता तो मैं क्या करता, मैं क्या करता इसमें, जैसे W से D जाना है, फिर D से N जाना है, फिर N से A, मैं यहाँ पाथ डिसाइड कर लिया, मेरा पाथ जो है वो सेलेक्ट कर लिया कि W से D, D से N, N से A। अब मैं बस सिंबल देखूंगा, W से D रिवर्स है तो यहाँ पर लेसर है तो इसको मैं ग्रेटर रख दूंगा। फिर D से N गया, फिर यहाँ पर क्या हुआ, लेसर है तो इसको मैं क्या कर दूंगा, ग्रेटर। फिर मैं A, N से A जाऊंगा, फिर यहाँ पर लेसर है उसको क्या कर दूंगा, ग्रेटर। अब मेरे पास तीनों क्या है, ग्रेटर, तो ऑब्वियस सी बात है ग्रेटर को प्रेफरेंस दूंगा, इसलिए यहाँ पर अगर मैं W से A के बीच में देखूं तो क्या यूज हुआ है, ग्रेटर, इसलिए ये ट्रू हो जाता। अब इसको करने के लिए मुझे पांच सेकंड से ज्यादा यहाँ पर नहीं लगता। और सेकंड यहाँ पर देखो A से W दिया है, अभी हमने निकाला कि W ग्रेटर है A से, तो A और W इक्वल हो ही नहीं सकता, ये डेफिनेटली क्या हो जाएगा, फॉल्स। इसका मतलब मेरा कंक्लूजन वन डेफिनेटली ट्रू है, तो यहाँ पर ऑप्शन जाएगा E, only conclusion one follows. Hope so ये चीज समझ में आया हो। देखिए मैं जब यहाँ पर बेसिक के वीडियोस डालूंगा, क्लियर, तो यहाँ पर इसको बहुत अच्छे से मैं एक्सप्लेन करूंगा, जिसमें हम इनइक्वालिटीज के बहुत सारे ट्रिक्स समझेंगे, क्योंकि इनइक्वालिटीज आपके पास चार से पांच क्वेश्चंस हैं जो डेफिनेटली आपके एग्जाम से पूछे जाने वाले हैं। आरआरबी का पीओ दिला लो या फिर आप आरआरबी का क्लर्क दिला लो, डेफिनेटली है कि आपको चार से पांच क्वेश्चन डेफिनेटली मिलेंगे ही। क्लियर, तो आपके कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए, बेसिक्स क्लियर रहेंगे तो आप आराम से यहां पर इनइक्वालिटीज के क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब स्टेटमेंट क्या है हमारे पास नेक्स्ट, तो देखिए स्टेटमेंट देखने की जरूरत नहीं है, और स्टेटमेंट अगर आप देखें तो एक सिंगल लाइन में स्टेटमेंट, यहां पर सेमी कॉलन वाला क्वेश्चन था बट यहां पर सेमी कॉलन नहीं है। क्लियर, तो यहां पर एक सिंगल लाइन में मेरा स्टेटमेंट है। ये ऐसे क्वेश्चंस तो आप पांच से दस सेकंड के अंदर सॉल्व कर सकते हो। देखिए ए से ओ में क्या दिया है, A is less than O, ये है ए, ये ए है और ये ओ है, ठीक है। अब ए से ओ मुझे पाथ जाना है तो देखिए ए से ओ मैं कुछ इस तरीके से जाऊंगा, और जब इस तरीके से गया तो देखिए यहां पर क्या है लेसर, और इधर क्या है इक्वल, देन यहां पर क्या है ग्रेटर, फिर यहां पर क्या है ग्रेटर। अगर आप देखें तो यहां पर आपका ओ से ए के बीच में यहां पर है लेसर, यहां पर है लेसर, फिर है इक्वल, फिर है यहां पर ग्रेटर। जब भी हमारे पास लेसर और ग्रेटर किसी भी एलिमेंट के बीच में अगर मुझे यहां पर लेसर भी मिल गया और ग्रेटर भी मिल गया तो यहां पर हमेशा फ्लो जो है वो ब्रेक हो जाता है। मतलब इनके बीच यहां पर हम हमारा हर एक आंसर कैन नॉट होगा, मतलब ये डज नॉट फॉलो में जाएगा, ट्रू नहीं हो सकता। क्लियर? तो ये मेरे लिए हो जाएगा कांट सिचुएशन, ऐसा नहीं हो सकता कैन नॉट से, ये डेफिनेटली ट्रू नहीं है क्योंकि ए से ओ में आप कंपेयर ही नहीं कर पाएंगे। क्लियर? तो बेसिक क्लियर है तो मेरी बात ये समझ में आ रही होगी कि यहां पर कैन नॉट से लिखा हूं मैं, डाउटफुल केस। देन एस से पी देखता हूं, ये है एस और ये है पी। अगर आप एस से पी देखें तो देखिए आप एस से पी के जगह पी से एस देख लीजिए, ये पी है और ये एस है। पी से एस जब देखेंगे तो पी से ओ में लेसर है, फिर ओ से एल में फिर लेसर है, फिर एल से ई में फिर लेसर है, फिर ई से एस में इक्वल है। तो मेरे पास क्या क्या है, लेसर है, लेसर है, लेसर है और इक्वल है। अगर आपके पास लेसर, लेसर, लेसर और इक्वल है तो हमेशा लेसर को यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाता है। जैसे प्रेफरेंस एक बार बता दूं आपको, ग्रेटर, ग्रेटर और इक्वल और इक्वल रहता है तो पहला प्रेफरेंस इसको देते हैं, सेकंड इसको देते हैं और थर्ड इक्वल को देते हैं। वैसे ही लेसर, लेसर और इक्वल और इक्वल रहता है तो पहला प्रेफरेंस लेसर, देन लेसर और इक्वल, देन थर्ड में हम देते हैं इक्वल को। क्लियर? अब यहां पर देखो पी से एस के बीच में लेसर आ रहा है, पी से एस के बीच में क्या आना चाहिए, लेसर, मतलब P is less than S. तो इसका यही मतलब हुआ ना कि S is greater than P, इसलिए डेफिनेटली क्या हो जाएगा ट्रू, क्योंकि पी अगर एस से छोटा है इसका मतलब क्या हुआ, एस पी से बड़ा है, तो ये डेफिनेटली ट्रू हो जाएगा। और ये कैन नॉट से, कैन नॉट से मतलब डज नॉट फॉलो, इसीलिए यहां पर जाएगा only second conclusion is true, option number C. तो होप सो ये दोनों क्वेश्चन समझ में आया हो। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट देखिए यहां पर फिर से एक सिंगल लाइन में यहां पर हमको स्टेटमेंट दिया हुआ है। हमारा पहला कंक्लूजन है B is less than E, ये है मेरा बी और ये है मेरा ई। अगर आप ध्यान से देखो तो यहां पर बी से ई जाएंगे तो बी से आई जाना पड़ेगा, आई से एल, एल से ई। यहां पर कुछ भी करने की जरूरत नहीं, कहीं भी जाने की जरूरत नहीं, एक सिंगल स्टेटमेंट है। तो बी से आई में ग्रेटर है, आई से एल में इक्वल है और एल से ई में ग्रेटर है। ये चीज मुझे एक्सप्लेन करना पड़ रहा है, करके मुझे यहाँ पर टाइम लग रहा है, नहीं तो मैं तो इसको डेफिनेटली बोल देता कि ये गलत हो जाएगा। मैं देख के ही यहाँ पर आंसर गलत हो जाएगा बोल देता, क्योंकि यहाँ पर आंसर क्या आना चाहिए, B is greater than E. Clear? क्योंकि यहाँ पर बी आई से ग्रेटर है, आई और एल इक्वल है, एल ग्रेटर है ई से, तो ऑब्वियस सी बात है B is greater than E आना चाहिए, यहाँ पर बी लेस देन ई है, डेफिनेटली फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं एल से एम, ये है आपका एल और ये है एम। अब अगर एल और एम के बीच में देखोगे ना तो देखिए यहां पर मैं सबसे पहले तो इनका कलर चेंज कर लेता हूं, आपको समझ में आएगा। देखिए ये एल से आई जब जाओगे और आई से जब बी जाओगे, बी से जब ओ जाओगे, तो यहां पर एक ग्रेटर का सिंबल है और एक लेसर का सिंबल है। तो देखिए ओ से बीच के बीच में लेसर है और बी से आई के बीच में ग्रेटर है। तो यहां पर आप एल का कंपैरिजन एम से कर ही नहीं सकते हो, क्योंकि यहाँ पर फ्लो क्या हो रहा है, ब्रेक। जब भी फ्लो ब्रेक होता है, फ्लो ब्रेक किसको बोलते हैं? देखिए ग्रेटर है, ग्रेटर और इक्वल है और इक्वल है, लेसर, लेसर और इक्वल और इक्वल है। एक बार जल्दी से देख लेते हैं। इनका कंपैरिजन लेसर का, ग्रेटर का कंपैरिजन लेसर वाले एलिमेंट के साथ नहीं हो पाएगा, सिर्फ ग्रेटर का ग्रेटर के साथ कंपैरिजन हो पाएगा, लेसर का लेसर के साथ कंपैरिजन हो जाएगा। बट जब भी आपके पास किसी भी एलिमेंट के बीच में, मान लो एम ओ और बी है, इनके बीच में एक ग्रेटर हो गया, सॉरी एक लेसर हो गया, एक ग्रेटर हो गया, तो कंपैरिजन नहीं हो पाएगा। इनके बीच में अगर एक ग्रेटर और इक्वल हो गया और यहाँ पर लेसर देन बी हो गया तो भी कंपैरिजन नहीं हो पाएगा। मतलब सिर्फ और सिर्फ आपको क्या ध्यान रखना है कि जब सेम फ्लो में होगा, या तो ग्रेटर का फ्लो में होना चाहिए या तो लेसर के फ्लो में होना चाहिए, तभी यहाँ पर हम कंपैरिजन कर पाएंगे, नहीं तो यहाँ पर कंपैरिजन नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर फ्लो जो है वो ब्रेक हो जाएगा, इसलिए एल से एम मिलने can not से हो जाएगा। क्लियर? तो ये जो है ये भी ट्रू नहीं है, ये भी ट्रू नहीं है, इसलिए यहां पर मेरा जाएगा कि option B if neither conclusion one not two follows. चलिए अब देखते हैं स्टेटमेंट फोर। स्टेटमेंट दिया है और यहां पर कंक्लूजन, तो कंक्लूजन देख लिए ई से एन। अब ई से एन कैसे जाऊंगा, सबसे पहले पार्ट डिसाइड कर लेते हैं। पहले जाऊंगा ई से डी, फिर जाऊंगा डी से एन। अब देखिए जब ई से डी गए तो सेम फ्लो में गए, लेफ्ट से राइट, तो यहां पर सिंबल भी सेम रहेगा। जब डी से एन गए तो रिवर्स गए, क्लियर? जब रिवर्स गए तो ये सिंबल जो है रिवर्स कर देंगे, same direction same symbol, reverse direction reverse symbol. Same direction मतलब लेफ्ट से राइट, रिवर्स डायरेक्शन मतलब राइट से लेफ्ट। क्लियर? तो डी से एन में मैं रिवर्स जा रहा हूं, इसलिए लेसर को क्या कर दूंगा, ग्रेटर। अब देखिए दोनों ग्रेटर हैं यहां पर, तो मतलब इनके बीच में ग्रेटर आना चाहिए और यहां पर ग्रेटर, इसलिए डेफिनेटली क्या हो जाएगा, ट्रू। क्लियर? नेक्स्ट देखते हैं आर से डब्ल्यू, ये है आर और ये है डब्ल्यू। आर से डब्ल्यू कैसे जाएंगे, देखिए आर का कंपैरिजन डी से दिया है और डी का कंपैरिजन डब्ल्यू से दिया है, तो सबसे पहले आर से डी जाना पड़ेगा। तो आर से डी कैसे जाएंगे भाई यहां पर, तो देखिए आर से डी रिवर्स जाना पड़ेगा मुझे, आर से डी रिवर्स है, क्लियर, राइट से लेफ्ट, और डी से डब्ल्यू सेम डायरेक्शन में है। क्लियर? तो देखिए आर से डी जब जाएंगे तो यहां पर क्या है, ग्रेटर, तो ग्रेटर को मैं पहले करूंगा यहां पर रिवर्स, तो ये हो जाएगा लेसर, और डी से डब्ल्यू में यहां पर क्या है, ऑलरेडी लेसर, इसलिए यहां पर भी क्या रहेगा, लेसर। तो यहां पर दोनों ही लेसर हैं, तो ऑब्वियस सी बात है लेसर ही होगा आर से डब्ल्यू के बीच में, और यहां पर भी लेसर, इसलिए ये भी क्या हो जाएगा, ट्रू। तो दोनों ही ट्रू हैं, इसलिए यहां पर क्या लगाएंगे हम, both conclusion one and two follows. Clear? बस इतनी यहां पर बातें आपको ध्यान रखना है। ये सारे कॉन्सेप्ट्स मैं बाद में आपसे बहुत अच्छे से डिटेल में ये सारे एक्सप्लेनेशन मैं करने वाला हूं। चलिए अब यहां पर हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए फाइव से टेन, मतलब इस क्वेश्चन के लिए आप इस ये पजल दिया है, इसके लिए आपको छह क्वेश्चन मिलेंगे, और ये छह क्वेश्चन यकीन मानिए आप दो मिनट से ढाई मिनट के अंदर सॉल्व कर सकते हो। मतलब ढाई मिनट में आप छह क्वेश्चन कर लिए, मतलब समझ रहे हैं ना आप, क्लियर? तो 45 मिनट में 80 क्वेश्चंस अगर आपको सॉल्व करना है तो आप एटलीस्ट 65 तक तो पहुंच ही जाएंगे जब आपकी स्पीड अच्छी है। ऐसे क्वेश्चंस आप दो ढाई मिनट के अंदर सॉल्व कर लोगे तो यहां पर आप आराम से 65 तक आप आराम से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। और हो सकता है यार, पॉसिबल है, क्लियर, पॉसिबल है, तभी यहां पर कट ऑफ जो पंजाब का था ना वो 65 गया था, पॉसिबल है तभी तो गया होगा ना। मतलब मिनिमम जो पर्सन को मिनिमम 65, मतलब वहां पर्सन के नंबर 75 76 तक भी आए होंगे। क्लियर? तो ये सारी बातें हैं आपके लिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन लिखा है nine people M N P Q R S T V and W are sitting equidistance in a row and all are facing north. North देख रहे हैं सबके सब, मतलब ये क्वेश्चन ज्यादा डिफिकल्ट नहीं होना वा-, होने वाला है। जब यहाँ पर नॉर्थ और साउथ दोनों डायरेक्शन देता है तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, मतलब ये क्वेश्चन आपसे आराम से बन जाएगा। चलिए सबसे पहले हम एक रो बना लेते हैं, ठीक है, और नौ लोग बैठे हैं। चलिए नेक्स्ट लिखा है exactly three person sits to the left of R. R के लेफ्ट में, आर को मैं कहीं पर बैठा देता हूं और आर का लेफ्ट, सबके सब नॉर्थ देख रहे हैं और एग्जैक्टली तीन लोग बैठे, तो आर से तीन लोग बैठे हैं लेफ्ट में, तो ये फर्स्ट। अच्छा आपको लेफ्ट और राइट तो पता ही होगा, जब पर्सन नॉर्थ देख रहा है तो ये हो गया लेफ्ट और ये हो गया राइट। आप हमेशा याद रखो जब, जब भी कोई पर्सन नॉर्थ देख रहा है, अगर ऐसा बोला गया है, इसका ये मतलब है कि आप जिस डायरेक्शन में फेस किए ना, आप अपने आप को नॉर्थ फेसिंग मान लो, जो आपका लेफ्ट है ना वही इस पर्सन के लिए, जो आपका राइट है वही इस पर्सन के लिए राइट। Are के लेफ्ट में एग्जैक्टली तीन बैठे, तो ये एक हो गया, फिर ये दो हो गया और ये हो गया एंड में तीन। अब देखिए यहाँ पर हमको पता चल गया कि यहाँ टोटल चार हो गए, तो मैं बाकी पांच तो इधर ही आएंगे, तो दो, ये हो गया तीन, फिर यहाँ पर आएगा चार और यहाँ पर आ जाएगा पांच, तो ये नाइन परसेंट मैं टोटल कंप्लीट कर लिया। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है, one person sits between M and R. M और आर के बीच में एक पर्सन बैठा है। अब देखिए एम यहां भी हो सकता है और एम यहां भी हो सकता है, तो हम क्या करेंगे, आर को मैं नीचे रख लिया, तो दूसरा केस के लिए मैं फिर से डायग्राम नहीं बना रहा हूं, बस इसी केस में मैं दो केस ले रहा हूं, आर यहां पर रख लिया और एम को यहां रख लिया। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्या लिखा है, P sits third to the right of M. M के थर्ड राइट में कौन बैठा है, पी। तो देखिए अगर मैं फर्स्ट केस, ऊपर वाले केस की बात करूं तो ये एम, एम का राइट इधर होगा, तो ये first right, second right R हो जाएगा और ये हो गया थर्ड राइट, और पी जो है थर्ड राइट में बैठा है तो यहाँ पर पी आएगा। और अगर इस केस की बात करें तो ये हो जाएगा फर्स्ट राइट, ये हो जाएगा सेकंड राइट और यहाँ हो जाएगा थर्ड राइट, तो पी यहाँ आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्या है, as many people sits to the right of P as to the left of S. इसका मतलब ये हुआ कि पी के राइट में जितने लोग भी बैठे, मान लो एक्स नंबर ऑफ पर्सन बैठे पी के राइट में, उतने ही पर्सन एस के लेफ्ट में बैठने चाहिए, मतलब एक्स के लेफ्ट में भी एक्स पर्सन बैठने चाहिए। अगर ऊपर वाला केस देखूं तो देखिए ऊपर वाले केस में यहां पर है पी, पी के राइट में कितने हैं, एक, दो, तीन और चार, तो टोटल कितने लोग हैं पी के राइट में, चार। इसका यह मतलब हुआ कि एस के लेफ्ट में भी चार होने चाहिए। बट अगर आप ध्यान से देखो तो पी जो है नाइन पर्सन है और पी जो है एग्जैक्टली बीच में बैठ गया है। तो पी अगर यहां पर बैठ गया तो एस को मैं कहीं पर भी नहीं बैठा पाऊंगा, क्योंकि पी और एस साथ में ओवरलैप तो नहीं कर सकते, एक ही प्लेस में नहीं बैठ सकते। क्लियर? तो अगर पी यहां है तो इसके राइट में चार पर्सन है, तो इसके लेफ्ट में भी चार पर्सन है, मतलब यहां पर एस को भी होना चाहिए था और यहां पर पी को भी, और ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए ऊपर वाला केस गलत हो जाएगा मेरे लिए। सेकंड केस की बात करें तो देखिए पी के राइट में जीरो नंबर ऑफ पर्सन है, एंड में बैठा है, तो एस के लेफ्ट में भी जीरो नंबर ऑफ पर्सन होना चाहिए, मतलब एस यहां पर आ जाएगा एंड में, लेफ्ट एंड में। नेक्स्ट है only three people sits between Q and S. Q और एस के बीच में तीन लोग हैं। अब ये है भाई एस, क्यू और एस के बीच में तीन है, तो एक ये हो जाएगा, ये दूसरा हो जाएगा और ये आर तीसरा हो जाएगा, तो यहां पर क्या आ जाएगा क्यू। ठीक है, नेक्स्ट क्या लिखा है, T sits four to the left of W.
W के लेफ्ट में, फोर्थ लेफ्ट में कौन बैठा है? टी। फोर्थ लेफ्ट में टी बैठा है। अब देखिए, अगर अब W को मैं राइट साइड रखना स्टार्ट करता हूं, अगर मैं W को यहां रख दूं P के जस्ट लेफ्ट में, तो ये हो जाएगा फर्स्ट, ये हो जाएगा M second, फिर Q हो जाएगा थर्ड और R हो जाएगा फोर्थ। तो यहां पर अगर W को रखूंगा P के जस्ट लेफ्ट में तो R जो है वो फोर्थ लेफ्ट आ जाएगा, इसलिए यहां पर W नहीं होगा, तो यहां पर मैं W रखूंगा M के राइट में, तो M हो जाएगा first right, sorry first left, फिर Q हो जाएगा सेकंड लेफ्ट, R हो जाएगा थर्ड लेफ्ट, और ये जो R के लेफ्ट में है ये हो जाएगा फोर्थ लेफ्ट, और यहां पर कौन आ जाएगा? T। क्लियर। नेक्स्ट क्या लिखा है कि N is one of the person who sits right of V। N जो है V के राइट में बैठा है, बस इतना बोला है, इमीडिएट नहीं बोला है, V के राइट में बैठा है। अब दो प्लेस बचा है, ठीक है, तो V के राइट में N बैठा है, तो ऑब्वियसली बात है V को यहां बैठाऊंगा और N को W और P के बीच में बैठाऊंगा, तो ये मेरा सॉल्यूशन आ गया। अब देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको एक मिनट से ज्यादा नहीं लगना चाहिए। क्लियर। अगर मैं एग्जाम दिला रहा हूं तो मुझे एक मिनट से ज्यादा इस क्वेश्चन के लिए नहीं लगेगा। एक मिनट मतलब सिक्सटी सेकंड्स होते हैं, एक मिनट कम नहीं होता है यार, एक मिनट मतलब सिक्सटी सेकंड, सिक्सटी सेकंड में ऐसे क्वेश्चन आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। चलिए अब हम देखते हैं क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है number of person sitting between N and M is. N और एम के बीच में कितने लोग बैठे हैं? ये है एन और ये है एम, इसके बीच में मुझे सिर्फ डब्ल्यू दिख रहा है, मतलब एक पर्सन, मतलब ऑप्शन ए। नेक्स्ट है which of the pair of the person are sitting at extreme end. Extreme end में एक तो एस है और एक है पी, तो एस और पी मुझे फर्स्ट ऑप्शन ए में ही दिख रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहां पर हम क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है who is sitting second to the right of Q. Q के सेकंड राइट, ये है क्यू, क्यू के सेकंड राइट, फर्स्ट राइट तो एम हो जाएगा, सेकंड राइट हो जाएगा डब्ल्यू, इसलिए यहां पर मेरा आंसर क्या आ जाएगा, तो वो है option number B W. Next है find the odd one out. Odd one यहां पर हमको निकालना है, पहला क्यू वी है, देन एन क्यू है। चलिए क्यू वी एन क्यू यहां पर अगर मैं देखूं तो क्यू वी की अगर मैं बात करूं, अगर मैं यहां पर क्यू वी की बात करूं, यह है क्यू और यह है वी, ठीक है। क्यू से वी के बीच में कितने लोग बैठे हैं? दो लोग, ठीक है भाई। नेक्स्ट है एन और क्यू, यह है एन और यह है क्यू, एन और क्यू के बीच में कितने लोग बैठे हैं? दो लोग। चलिए ये कुछ मुझे इस तरीके से दिखा कि दो दो लोग यहां पर बैठे हैं। नेक्स्ट अगर मैं एस और आर की बात करूं तो एस और आर, ये है एस और ये है आर, इनके बीच में कितने लोग बैठे हैं? दो लोग। चलिए ये भी ठीक है। अच्छा टी और डब्ल्यू के बीच की बात करूं तो चलिए भाई टी और डब्ल्यू देख लेते हैं, ये टी है और ये है डब्ल्यू, इनके बीच कितने बैठे हैं? तीन लोग, ठीक है। बाकी सबके बीच में दो बैठे हैं और टी और डब्ल्यू के बीच में तीन बैठे हैं, तो बस यहाँ पर हमको नेक्स्ट यहाँ पर ऑप्शन चेक करने की जरूरत नहीं है, मेरा आंसर क्या जाएगा वो है डी ऑप्शन, क्योंकि बाकी सबके बीच में दो दो बैठे हैं और टी और डब्ल्यू के बीच में तीन, ये ई को चेक करने की जरूरत नहीं क्योंकि एक ही अलग है। क्लियर। नेक्स्ट है which of the following is true. इनमें से ट्रू क्या है? Two person sits between Q and W. Q और W के बीच में दो लोग बैठे क्या? नहीं, Q और W के बीच में ये Q है और ये W है, इनके बीच में एक ही पर्सन बैठा है। चलिए नेक्स्ट है more than two person sits, person are left of S, but हमको पता है कि S तो यहाँ पर एंड में है, तो ये ऑप्शन भी यहाँ पर हमारा गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है none of the option is true, ये हम तब टिक, यहाँ पर टिक करेंगे जब फोर्थ और फिफ्थ यहाँ पर गलत होगा। T sits immediate right of R, T क्या इमीडिएट राइट है आर के, ये टी और ये आर, टी जो है इमीडिएट लेफ्ट है आर के, इमीडिएट राइट नहीं है, इसलिए ये भी यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा गलत, ये भी गलत है, ये भी गलत है। चलिए अब अगर ई गलत हो गया तो हमारा नन ऑफ द ऑप्शन आ जाएगा, C option. N is second person from right extreme end, extreme end जो राइट साइड है उससे एन जो है सेकंड नंबर पे है। चलिए तो यहाँ पर अगर मैं देखूं तो राइट साइड से फर्स्ट एक्सट्रीम पे पी है और सेकंड एक्सट्रीम पे कौन है, एन। क्लियर, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो वो ऑप्शन हो जाएगा ई। होप सो ये सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आ रहा हो। चलिए नेक्स्ट है who is sitting at right end, right end में कौन बैठा है, अभी हमने देखा राइट एंड में कौन बैठा है, पी, तो यहाँ पर ऑप्शन क्या जाएगा डी, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन जाएगा डी। तो ये छह क्वेश्चन थे, इस छह क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको, चलिए एक क्वेश्चन का पांच सेकंड भी लेते हैं तो यहाँ पर आपके पास तीस सेकंड के अंदर यहाँ पर छह क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। चलिए ज्यादा से ज्यादा चालीस सेकंड, क्योंकि यहाँ पर जो नाइन्थ वाला क्वेश्चन था इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, बाकी में टाइम नहीं लगेगा। चालीस सेकंड इसके लिए और डेढ़ मिनट उसके लिए काफी है। तो यहाँ पर आपको ऐसे क्वेश्चंस दो मिनट के अंदर आराम से बन जाएंगे। ज्यादा से ज्यादा अगर दिक्कत हो रहा है, थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है तो ढाई मिनट, उससे ज्यादा नहीं लगना चाहिए। अगर उससे ज्यादा लग रहा है तो आपको प्रैक्टिस की बहुत ज्यादा जरूरत है। चलिए अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है यहाँ पर इलेवन टू थर्टीन, यहाँ पर लिखा है eight people A B C D E F G and H are sitting equidistance around a circle. अब एक सर्कल में बैठे हैं, सर्कल वाले क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए मैं यहाँ पर क्या करता हूं, जब भी कोई पर्सन सर्कल में बैठता है तो मैं आठ पर्सन है तो आठ पर्सन तो बस मैं चार लाइन खींच देता हूं, क्योंकि ना यहाँ पर रफ शीट में कई लोग का ऐसा होता है, मैंने देखा है पढ़ाते हुए, जब मैं क्लासेस लेता था तो स्टूडेंट जो है ना सर्कल बनाने में काफी टाइम लगता था, किसी का सर्कल अच्छा बन जाता था, किसी का सर्कल अच्छा नहीं बनता था, तो सर्कल को ही कैंसिल कर करके सर्कल ही बनाते रहते थे, मतलब वो काफी टाइम लगा देते सर्कल बनाने के लिए। यार हमको सर्कल नहीं बनाना है, सिर्फ सर्कुलर अरेंजमेंट है। क्लियर, आप कैसे भी सॉल्व करो उससे फर्क नहीं पड़ता, आपका आंसर निकलना चाहिए। तो मैं बस यहाँ पर चार लाइन खींच लूंगा जिससे मुझे पता चल गया कि भाई आठ लोग बैठे हैं, इससे भी यहाँ पर टाइम बचता है। चले नेक्स्ट यहाँ पर लिखा है some of them are facing inside and some are facing outside, कुछ अंदर की तरफ देख रहे हैं, कुछ बाहर की तरफ देख रहे हैं। देखिए अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप इस चैनल में नए हैं तो, और एंजॉय कीजिए यार, समझिए हमको कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में देखने मिलते हैं और हमको उस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करना पड़ता है, और यहाँ पर मुझसे सीखिए कि आप उस क्वेश्चन के लिए मैक्स टू मैक्स कितना टाइम दे सकते हो, कितना टाइम यहाँ पर हमको ऐसे क्वेश्चंस के लिए देना चाहिए। इसीलिए इस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक देखिए, बहुत मजा आने वाला है। चलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि एच इज, अब क्वेश्चन पे आ जाते हैं।
देखिए कुछ अंदर देख रहे हैं कुछ बाहर। अंदर का मतलब क्या हुआ, ये एक सेंटर है। कोई भी पर्सन टेबल में बैठता है तो या तो आप अंदर की तरफ देखोगे जब मतलब सेंटर की तरफ, या तो आप बाहर की तरफ देखोगे, ये बाहर हो गया। जब भी कोई पर्सन अंदर की तरफ देखता है ना तो उसका लेफ्ट और राइट वही होता है, जो नॉर्थ में लेफ्ट और राइट होता है ना वही। मतलब अगर कोई भी पर्सन अंदर की तरफ देख रहा है तो आप अपने आप को यहाँ पर एज्यूम कर लो कि आप यहाँ पर बैठे हो, तो आप यहाँ बैठे तो आपका ये लेफ्ट हैंड है और ये राइट हैंड है, बस। मतलब कहीं पर भी बैठे रहो, अगर आप अंदर की तरफ देख रहे हो तो आपका लेफ्ट यही रहेगा और ये हो जाएगा राइट। और अगर कोई पर्सन बाहर देख रहा है तो लेफ्ट और राइट चेंज हो जाएगा, यार लेफ्ट नीचे की तरफ हो जाएगा और राइट जो है ऊपर की तरफ हो जाएगा। तो हमेशा याद रखना, कोई भी पर्सन अंदर की तरफ देख रहा है मतलब क्लॉकवाइज मतलब लेफ्ट और एंटी क्लॉकवाइज मतलब राइट। और अगर कोई भी पर्सन यहाँ पर बाहर की तरफ देख रहा है तो क्लॉकवाइज मतलब राइट और एंटी क्लॉकवाइज मतलब लेफ्ट। बस इतना याद रखना है। और इतना भी याद नहीं हो रहा तो बस आप एक काम कर लीजिए, अगर आप अंदर की तरफ कोई भी पर्सन बैठा है तो अपना लेफ्ट और राइट तो पता ही है, अपना लेफ्ट हैंड और अपना राइट हैंड तो पता ही होगा आपको। भाई एक बार लेफ्ट हैंड उठा लीजिए, एक बार राइट हैंड उठा लीजिए। आप अंदर की तरफ देख रहे हैं मतलब आप लेफ्ट, कोई भी पर्सन लेफ्ट यहाँ पर कोई भी पर्सन अंदर की तरफ देख रहा है, इसका मतलब जो आपका लेफ्ट है वही उसका लेफ्ट हो जाएगा। और कोई बाहर देख रहा है तो ऑब्वियस सी बात है, बस आप अपने आप को ऑपोजिट यहां पर मान लीजिए कि आप बाहर देख रहे हैं तो आपका लेफ्ट और राइट भी चेंज हो जाएगा। बस इतना ही करना है। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। H is sitting immediate right of F. H जो है एफ के इमीडिएट राइट में बैठा है। अब देखिए एफ कहां देख रहा है ये पता है क्या हमको? नहीं पता है। तो एफ को मैं दो केस लूंगा, जिसमें क्या करूंगा, एक बार एफ को मैं अंदर की तरफ फेस करूंगा और एक बार एफ को बाहर की तरफ। ऐसे करोगे तो क्वेश्चन बहुत जल्दी सॉल्व होता है, बहुत कम टाइम लगता है। सिंगल पॉसिबिलिटी के चक्कर में नहीं रहना है हमको, हमको क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए, हमसे क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए। क्लियर? जल्दी सॉल्व होना चाहिए। जल्दी कब सॉल्व होगा? जब आप केसेस बना के सॉल्व करोगे, कंफ्यूजन फिर होगा ही नहीं आपको। क्लियर? चलिए यहां पर एफ मैं रख लिया और एफ कहां देख रहा है, एक बार मैं अंदर की तरफ और एक बार एफ को बाहर की तरफ। क्लियर? एक बार अंदर की तरफ, एक बार बाहर की तरफ। यहां पर लिखा है H is sitting immediate right of F. तो देखिए अगर एफ बाहर की तरफ देख रहा है, अंदर की तरफ देख रहा है, तो एच का इमीडिएट, इमीडिएट राइट एफ का ये हो जाएगा, और अगर एफ बाहर की तरफ देख रहा है तो एच यहां पर बैठ जाएगा, इसका इमीडिएट राइट इधर हो जाएगा। क्लियर? लेफ्ट और राइट। चलिए नेक्स्ट यहां पर लिखा है three person are sitting between F and C. F और सी के बीच में तीन लोग बैठे हैं। जब भी आठ पर्सन बैठे होते हैं तो अगर तीन पर्सन किसी भी पर्सन के बीच में बैठे, मतलब वो दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट बैठे, इतना याद रखना। क्लियर? तो यहां पर एफ है, फर्स्ट केस की बात करते हैं, ये फर्स्ट केस ले लिया और ये हो गया मेरा सेकंड केस। ठीक है, अब यहां पर एफ है तो सी ऑब्वियस सी बात है ऑपोजिट आएगा, और यहां पर भी एफ है तो यहां पर सी आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि तीन पर्सन अगर बीच में बैठे इसका मतलब आ, वो दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट होंगे जब आठ पर्सन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्या लिखा है, C is sitting third to the left of A. C जो है थर्ड लेफ्ट बैठा है ए के, ए के थर्ड लेफ्ट बैठा है। ए कहां देख रहा है, अंदर की बाहर नहीं पता, बट अगर आप यहां पर ध्यान से देखें तो सी से अगर आप थर्ड कहीं भी देख लो, सी से लेफ्ट भी देख लो, राइट भी देख लो, क्योंकि अभी सी का तो डायरेक्शन नहीं पता है, ए का भी नहीं पता है। अगर सी से मैं इस डायरेक्शन में जाता हूं, ये वाले डायरेक्शन में, तो यहां पर थर्ड में कौन बैठा है, एच, मतलब यहां पर ए नहीं आएगा। क्लियर? तो ए यहां नहीं आएगा तो ए को यहां रखना पड़ेगा, और अगर ए को यहां रखूंगा तो थर्ड लेफ्ट में कब आएगा सी, जब ए अंदर की तरफ देख रहा है। तो ये हो जाएगा फर्स्ट लेफ्ट, ये सेकंड और ये थर्ड, तो सी थर्ड आ जाएगा। तो इस केस में ए अंदर देखेगा, बाहर देखेगा, सॉरी अंदर की तरफ देखेगा। और अगर इस केस की बात करो तो देखिए यहां पर कौन है, एच, तो यहां पर ए को रखना पड़ेगा, और ए को अगर यहां रखूंगा तो ए किधर देखेगा, बाहर की तरफ, तभी मैं बोल पाऊंगा कि सी जो है थर्ड लेफ्ट में आएगा, ये फर्स्ट लेफ्ट, ये सेकंड और ये थर्ड। चलिए नेक्स्ट क्या लिखा है, G sitting immediate left of A, G immediate left है ए के, ए कहां देख रहा है, अंदर की तरफ, मतलब जी यहां पर आ जाएगा, और इस केस में बाहर की तरफ देख रहा है, मतलब ये लेफ्ट है, मतलब जी यहां आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्या लिखा है, C and D both faces centre, मतलब सी सेंटर की तरफ देख रहा है, तो ये सी सेंटर की तरफ दोनों ही केस में देखेगा। और मैं एक हिंट जो है उसको भी लिख लिया कि डी जो है वो कहां देख रहा है, सेंटर की तरफ। क्लियर? क्योंकि अभी डी तो बैठा है नहीं हम। चलिए इसको मैं लिख लिया ताकि बाद में हमको कंफ्यूजन ना हो, ठीक है, कुछ भी चीज छूटना नहीं चाहिए और किसी भी लाइन को हमको सिर्फ एक बार पढ़ना है। क्लियर? जितने भी आप मेरे वीडियोस देखोगे, जितने भी आप पजल्स यहाँ पर किए हैं हम लोग, या जितने भी यहाँ पर हम मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस किए हैं, सब में देखना किसी भी पजल में मैं किसी भी लाइन को दोबारा नहीं पढ़ता, और यही हमारा अप्रोच होता है, क्योंकि जब आप किसी भी लाइन को दोबारा नहीं पढ़ते तो आपकी स्पीड इंक्रीज होती है, और आप बोलते रहते हैं कि स्पीड इंक्रीज नहीं होती, इसीलिए नहीं होती क्योंकि आप बार बार उसी क्वेश्चन को पढ़ते रहते हैं, और आप बार बार उस क्वेश्चन को पढ़ोगे तो स्पीड कैसे इंक्रीज होगी। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, immediate neighbour of G face different direction, faces different direction. Clear? तो देखिए जी के जो नेबर्स हैं वो अलग अलग डायरेक्शन में फेस किए हैं, एक अंदर देख रहा होगा एक बाहर। तो अगर फर्स्ट केस की बात करूं तो देखिए जी का एक नेबर जो है ए है, वो कहां देख रहा है, अंदर की तरफ, मतलब दूसरा जो नेबर होगा वो बाहर की तरफ देखेगा। और सेकंड केस की बात करूं तो देखिए जी का एक नेबर ए है जो बाहर की तरफ देख रहा है, तो दूसरा नेबर अंदर की तरफ देखेगा, फेसेस डिफरेंट डायरेक्शन लिखा है। क्लियर? नेक्स्ट क्या लिखा है, B sitting second to the left of E, B जो है ई के सेकंड लेफ्ट में बैठा है, बी ई के सेकंड लेफ्ट में बैठा है। अब देखिए अगर बी अंदर की तरफ देखेगा, अगर अंदर की तरफ देखेगा तो ये फर्स्ट लेफ्ट हो जाएगा और ये सेकंड, तो यहां पर क्या आ जाएगा, अच्छा ई के सेकंड लेफ्ट में बैठा है बी जो है ई के, अगर ई अंदर की तरफ देख रहा है, ठीक है, तो ये हो जाएगा फर्स्ट लेफ्ट, ये सेकंड, तो यहां पर बी, और अगर ई बाहर की तरफ देख रहा होगा, ठीक है, ये सेंटर के अगर बाहर देख रहा होगा तो बी इधर आएगा, ठीक है, इतना आपको पता होना चाहिए। अब देखिए ई और बी को मैं कहां रख सकता हूं, अलग अलग जगह यहां पर हम रख के देखेंगे, ठीक है, तो ई को मैं कहां कहां रख सकता हूं ये देखते हैं। अगर मैं ई को यहां रखूं, फर्स्ट केस की बात करता हूं, अगर ई को मैं यहां रख देता हूं, ठीक है, तो ई के सेकंड लेफ्ट में बी आना चाहिए, तो इस केस में ई बाहर देख रहा है तो लेफ्ट इधर होगा इसका, ठीक है, तो ये हो जाएगा फर्स्ट लेफ्ट, ये सेकंड लेफ्ट, मतलब ए सेकंड लेफ्ट में आ गया, बट बी चाहिए, मतलब ई यहां नहीं आएगा, ठीक है।
अच्छा, अगर मैं यहां पर ई को रखूं, ये प्लेस में ई को, अब ई का तो डायरेक्शन इस केस में नहीं पता। अब मान लो ई जो है वो बाहर की, अंदर की तरफ देख रहा है, ठीक है, तो सेकंड लेफ्ट में एच आ जाएगा। ई अगर अंदर की तरफ देख रहा है तो सेकंड लेफ्ट में एच आ जाएगा, इसलिए ई कहां देखेगा इस केस में, बाहर की तरफ। और अगर बाहर की तरफ देखेगा तभी मैं यहां पर बोलूंगा कि इसका फर्स्ट लेफ्ट सी और सेकंड लेफ्ट यहां पर क्या आ जाएगा, बी। और अगर मैं ई को यहां बैठा लूं ना, तो ई को अगर मैं यहां बैठाऊंगा तो देखिए यहां पर सेकंड में एफ है और यहां पर सेकंड में सी है, मतलब ई कहीं पर भी देखे बी के लिए तो जगह ही नहीं है, इसलिए ई यहां पर नहीं आ पाएगा। क्लियर? तो इसीलिए यहां पर ई जो है वो नहीं आ पाएगा। चलिए, तो ये फर्स्ट केस में ई के लिए प्लेस और बी के लिए प्लेस पता चल गया। अच्छा, अब बच क्या गया, तो बचा है सिर्फ और सिर्फ डी, और डी कहां दिख रहा है, अंदर की तरफ। ठीक है, ये मैंने कंप्लीट कर लिया फर्स्ट केस। अभी आगे आगे क्वेश्चन बचा है। अगर मैं इस केस की बात करूं, सेकंड केस की, मान लो यहां पर मैं ई को बैठा लूं यहां पर, तो ई अगर अंदर की तरफ देखेगा, अगर ई अंदर की तरफ देखेगा तो उसका लेफ्ट इधर हो जाएगा, और सेकंड लेफ्ट में कौन है, सी, बट मुझे क्या चाहिए था, बी, इसलिए ई यहां पर नहीं बैठ सकता, क्योंकि अगर ई जो है अंदर की तरफ देखेगा तो सी आ जाएगा, और अगर ई बाहर की तरफ देखेगा तो सेकंड में क्या है, यहां पर एफ, तो ई यहां पर नहीं आ सकता। चलिए, अगर मैं ई को यहां बैठाऊं, अगर ई को यहां बैठाऊं तो अगर मैं ई को यहां बैठा लिया तो सेकंड लेफ्ट कब होगा, जब ई जो है अंदर की तरफ देख रहा होगा। इस केस में जब ई अंदर की तरफ देख रहा होगा तो फर्स्ट लेफ्ट हो जाएगा सी और सेकंड लेफ्ट हो जाएगा बी। अगर मैं बी के जगह ई को बैठा लेता, यहां पर ई को बैठा लेता, तो यहां पर्सन तो अंदर ही देख रहा है, तो यहां पर अगर ई को बैठाता तो सेकंड लेफ्ट में ए आ जाता, इसलिए यहां पर ई आ ही नहीं सकता। क्लियर? तो तीनों में से एक ये प्लेस था, एक ये प्लेस था और एक ये प्लेस था, इन तीनों में से ई के लिए यही सूटेबल प्लेस था और कहीं पर नहीं बैठ सकता। तो ई यहां पर है तो यहां पर आ गया बी, और बच क्या गया डी, तो यहां पर आ जाएगा डी, और डी कहां दिख रहा है, सेंटर की तरफ, क्योंकि ये मेरा हिंट था। चलिए अब नेक्स्ट यहां पर देखते हैं। नेक्स्ट यहां पर लिखा है both the neighbours of E faces same direction as B। तो यहां पर लिखा है कि भाई ई के जो नेबर्स हैं, ठीक है, दो नेबर्स हैं, वो बी के डायरेक्शन में देख रहे हैं। तो ये ई है, फर्स्ट केस में देख लेते हैं, ये ई है, ई के जो दोनों नेबर्स हैं, बोथ नेबर, वो बी के डायरेक्शन में देख रहे हैं। और बी कहां देख रहे हैं, फर्स्ट केस में बाहर की तरफ, तो दोनों बाहर की तरफ देखने चाहिए, बट यहां पर ई का एक नेबर सी जो है वो कहां देख रहे हैं, अंदर की तरफ, तो ये केस मेरा कैंसिल आउट हो जाएगा। सेकंड केस की बात करता हूं, ये है ई, ठीक है, ई कहां देख रहा है, अंदर की तरफ, और यहां पर हमको क्या बोला है, both the neighbours of E faces same direction as B. B किधर देख रहा है, यहां पर अंदर की तरफ, और अगर यहां पर बी अंदर की तरफ देख रहा है तो सी भी अंदर की तरफ देखना चाहिए और डी भी अंदर की तरफ देखना चाहिए, ई के दोनों नेबर्स, और दोनों ही अंदर की तरफ देख रहे हैं, मतलब सेकंड केस सही हो गया। और लास्ट क्या लिखा है, both immediate neighbour of D faces toward the centre. D के जो दोनों नेबर्स है वो अंदर की तरफ देख रहे हैं, तो एक तो ई है जो अंदर की तरफ देख रहा है और दूसरा हो जाएगा एच जो अंदर की तरफ देखेगा। तो ये मेरा बन गया क्वेश्चन। अब इससे रिलेटेड यहां पर हमारे पास तीन क्वेश्चन है जिसका हमको आंसर देना है। चलिए फर्स्ट यहां पर है find the odd one out. Odd one out निकालना है, D C A H E. अगर डी को देखो तो डी अंदर की तरफ देख रहा है, ठीक है, अगर सी को देखें तो सी भी अंदर की तरफ देख रहा है, अगर ए को देखें तो ए यहाँ पर बाहर की तरफ देख रहा है, ये हो सकता है। और अगर आप बाकी एच और ई को देखें तो एच भी अंदर की तरफ देख रहा है और यहाँ पर ई भी अंदर की तरफ, मतलब डी सी एच ई ये सब के सब अंदर की तरफ देख रहे हैं, सिर्फ ऑप्शन सी है जो ए है वो आपको कहां देख रहा है, बाहर की तरफ, इसलिए ऑप्शन यहां पर क्या टिक करेंगे, सी। ठीक है, नेक्स्ट यहां पर लिखा है कि who is sitting third to the left of E, E के थर्ड लेफ्ट, ई कहां देख रहा है, अंदर की तरफ, तो फर्स्ट लेफ्ट सी हो जाएगा, सेकंड लेफ्ट बी हो जाएगा, थर्ड लेफ्ट जी हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन क्या जाएगा यहाँ पर, बी ऑप्शन। क्लियर। नेक्स्ट है which of the following is not true, इनमें से ट्रू क्या नहीं है। चलिए भाई यहां पर अगर मैं देखूं A is sitting second to the left of B, A क्या बी के सेकंड लेफ्ट में है, ये बी है, बी के सेकंड लेफ्ट में ए है, बिल्कुल है, बी अंदर की तरफ देख रहा है तो फर्स्ट लेफ्ट जी हो जाएगा, ये लेफ्ट हो जाएगा बी का, तो फर्स्ट लेफ्ट जी और सेकंड लेफ्ट ए, तो ये सही है मेरा। नेक्स्ट है three person sits between B and G, B और जी के बीच में तीन पर्सन है क्या, नहीं है, ये यहां पर मेरा डेफिनेटली क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि बी और जी जो वो इमीडिएट नेबर्स हैं तो उनके बीच में तीन पर्सन आ ही नहीं सकते, इसलिए यहां पर क्या आ जाएगा, ये डेफिनेटली फॉल्स। अगर आप सी और डी देखो तो देखिए एक तो यहां पर है H is immediate neighbour of D, बिल्कुल है एच इमीडिएट नेबर डी का, ए फेसेस आउटसाइड, तो ए आउटसाइड देख रहा है, ये भी सही है, ये सब तो सही है, ठीक है, ऑल आर ट्रू तो हो ही नहीं सकता। अब जो बी ऑप्शन था वही हमारा डेफिनेटली फॉल्स था, तो ये सब तो बाद में मैं सिर्फ ऐसे ही बताने के लिए है, बाकी इसको हमको चेक करने की जरूरत ही नहीं है, जब हमारा ऑप्शन बी आ चुका है तो हम यहाँ पर टिक करेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करेंगे। चलिए अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पर हमारा क्वेश्चन जो है वो सिलोगिज्म से है। कितने क्वेश्चंस देखिए 14 टू 17, इसका मतलब कितने क्वेश्चंस हो गए, 14, 15, 16, 17, चार क्वेश्चन आपका सिलोगिज्म से आया। चलिए अब यहाँ पर हम देखते हैं कि भाई क्वेश्चन क्या है। तो नो डॉल्फिन इज लेच, ये डॉल्फिन ले लिया भाई, ये डॉल्फिन, डॉल्फिन क्या नहीं है, लेच। क्लियर, डॉल्फिन और लेच एक दूसरे में नहीं जाएंगे। फिर लिखा है ऑल ट्रेन्स आर डॉल्फिन, तो ट्रेन्स जो है वो किसके अंदर आएगा, डॉल्फिन के अंदर, तो मैं ये टी जो है उसको मैं डॉल्फिन के अंदर रख लिया। फिर लिखा है no ship is lech, ship जो है वो लेच नहीं है, तो शिप जो है वो लेच नहीं है, ये हो गया शिप और ये हो गया लेच। क्लियर, तो ये मेरा वेन डायग्राम कुछ इस तरीके से बनेगा। अब इसके आंसर्स यहाँ पर हम दे देते हैं। चलिए यहाँ पर हमारा फर्स्ट कंक्लूजन क्या है, at least some dolphins are ship. At least, तो सम के सामने हमेशा एटलीस्ट लगा रहता है, अगर नहीं लगा है तो भी आप एटलीस्ट करके पढ़िए और लगा हुआ तो भी अच्छी बात है। क्लियर, तो एटलीस्ट को कभी भी इग्नोर मत करिए, जब भी सम है उसका मतलब एटलीस्ट लगा ही हुआ है। अब सम का मतलब क्या होता है, देखिए सम का मतलब होता है, हमेशा याद रखना, सम का मतलब होता है कनेक्शन। किसी भी एलिमेंट के बीच में अगर थोड़ा भी कनेक्शन है तो सम डेफिनेटली ट्रू होता है। बट यहां पर है शिप और यहां पर है डॉल्फिन, इनके बीच में कोई कनेक्शन है क्या? इनके बीच में कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है, इंफॉर्मेशन लैक कर रहा है, यहां पर कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है। जिनके बीच में इंफॉर्मेशन नहीं रहता, हमारा हर एक आंसर यहां पर can not से सिचुएशन होता है, मतलब डाउटफुल केस होता है। जिनके बारे में यहां पर नहीं पता होता है ना, उसका हर एक यहां पर हम कंक्लूजन जो है can not से बोलते हैं। तो देखिए यहां पर शिप है और ये डॉल्फिन है, तो शिप और डॉल्फिन के बीच में जब इंफॉर्मेशन नहीं है तो ये मेरे लिए हो जाएगा can not से सिचुएशन। नेक्स्ट है नो डॉल्फिन इज शिप।
डॉल्फिन जो है वो शिप नहीं है। फिर से इनके बीच इंफॉर्मेशन नहीं है, ये फिर मेरे लिए क्या हो जाएगा, कैन नॉट से। अब ध्यान रखिए यहां पर जो आपका आइदर और, जिसको कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स बोलते हैं, आइदर और सिर्फ दो केसेस में लगते हैं, दो कॉम्प्लीमेंट्री पेयर, एक तो नो के साथ सम और दूसरा ऑल के साथ सम नॉट। क्लियर, नो के साथ सम और ऑल के साथ सम नॉट। अगर नो के साथ सम है तो यहां पर आइदर और लग जाएगा और ऑल के साथ सम नॉट है तो आइदर और लग जाएगा। एक चीज हमेशा याद रखना, सम एंड सम नॉट में कभी भी आइदर और नहीं लगता है। कई फैकल्टीज यहां पर ऐसे मैं देखा हूं वीडियोस जिसमें बताते सम एंड सम नॉट में आइदर और लगता है, बट आप ऐसे क्वेश्चंस जब भी आपके पास ऐसे कंक्लूजन्स आएंगे आप हमेशा याद रखना यार, सम एंड सम नॉट में आइदर और नहीं लगता। जब आप एग्जाम दिलाएंगे आईबीपीएस एसबीआई कभी भी आपके पास अगर ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो आपको तो पता नहीं चलेगा कि आपने सही किया है कि गलत, बट अगर आप सम एंड सम नॉट को आइदर और लगा के आते हैं तो आपका ये क्वेश्चन, आपका ये कंक्लूजन जो है आप गलत करके आएंगे। तो आप कभी भी सम एंड सम नॉट में आइदर और नहीं लगाएंगे। क्लियर। चलिए यहां पर मैं बात करूं तो यहां पर फर्स्ट कंक्लूजन सम का है और दूसरा है नो का। क्लियर, तो सम एंड नो है इसलिए यहां पर क्या लग जाएगा, आइदर और कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स बनेगा, इसलिए यहां पर लगेगा ऑप्शन बी। तो देखिए अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको ये चीज समझ में आएगा कि यहां पर आइदर और क्यों लग रहा है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, यहां पर स्टेटमेंट नेक्स्ट दिया है all nodes are toys. Node जो है वो पूरा का पूरा क्या है, टॉय है। फिर लिखा है only a few statues are nodes. Only a few का मतलब क्या होता है, जब भी आपके पास, ये ऊपर देखिए यहां पर, जब भी आपके पास ओनली अ फ्यू का केस होता है, ठीक है, तो ओनली अ फ्यू का मतलब सिर्फ सम नहीं होता, ओनली अ फ्यू का मतलब होता है सम प्लस सम नॉट। बोलना क्या चाह रहा है ये, ये बोलना चाह रहा है कि only a few A are B, अगर कुछ इस तरीके से, इसका मतलब ये हुआ कि ए का कुछ पार्ट तो बी में है, बट केवल ए का कुछ पार्ट बी में है, बाकी जो पार्ट होगा ए का वो बी में नहीं होगा। मतलब ए का कुछ पार्ट ऐसा भी होगा जो बी में नहीं जाएगा, बट किसका, ए का पार्ट, बी का पार्ट के बारे में नहीं बात किया, किसके बारे में बात किया, ए का। Only a few A is B, तो यहां पर क्या लिखा है, only a few statues are node, इसका मतलब कुछ स्टैच्यूज नोड्स होंगे और कुछ स्टैच्यू नोड्स नहीं होंगे। तो यहां पर मैं कलर पहले चेंज कर लेता हूं ताकि कंफ्यूजन ना हो हमको। ये नोड्स है, नोड्स का कुछ पार्ट को मैं स्टैच्यू से कनेक्ट कर लिया, तो इसका यह मतलब हुआ कि स्टैच्यू का कुछ पार्ट जो है वो नोड है, बट कुछ पार्ट जो है स्टैच्यू का वो नोड डेफिनेटली नहीं होगा, ये आपको पता होना चाहिए। फिर लिखा है all statues are cases, statues जो है वो पूरे के पूरे क्या है, तो वो है आपका केसेस। तो स्टैच्यू को मैं पूरा का पूरा किसके अंदर रखूंगा भाई, केसेस के अंदर। तो स्टैच्यू किसके अंदर आ जाएगा, केसेस के अंदर। तो ये मेरा वेन डायग्राम कुछ इस तरीके से बनेगा। चले अब यहां पर हमारे पास कंक्लूजन्स क्या दिए हैं उसको देख लेते हैं।
चलिए पहला कंक्लूजन है all toys being statue is a possibility. पूरा का पूरा टॉय का यहाँ पर स्टैच्यू होने की पॉसिबिलिटी। देखिए मैंने कहा कि स्टैच्यू का कुछ पार्ट जो है ना वो नोड में नहीं जाएगा, ये पार्ट नोड में नहीं जाएगा, नोड जो है वो स्टैच्यू में आ सकता है। क्लियर, नोड जो है स्टैच्यू में आ सकता है। यहां पर बात किया टॉय का, टॉय और स्टैच्यू के बीच में यहां पर इनडायरेक्ट सम का तो कनेक्शन बन रहा है, बट यहां पर बाकी सारे इंफॉर्मेशन नहीं है, मतलब टॉय का बाकी पार्ट जो है वो स्टैच्यू में है कि नहीं, इनके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। बट जिनके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं होता, अगर उनमें पॉसिबिलिटी लगता है तो वो हो जाता है ट्रू। तो एक चीज याद रखना, अगर आपको सिर्फ इतना बोलता कि ऑल टॉयज आर स्टैच्यू, तो ये मेरे लिए होता कैन नॉट से डाउटफुल केस, क्योंकि टॉय जो है वो स्टैच्यू में आ सकता है। क्लियर, आ सकता है, बट ऐसा जरूरी नहीं है कि आ ही जाएगा, इसीलिए मैं इसको क्या बोलूंगा, कैन नॉट से, मतलब आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, इसलिए कैन नॉट। जो भी चीज कैन नॉट से होता है अगर उसमें पॉसिबिलिटी लग जाता है तो वो हो जाता है ट्रू, क्योंकि अगर मैं बोलूं ये है ए और ये है कुछ बी, तो ए का कुछ पार्ट बी है, ठीक है, बाकी का ए का जो पार्ट है वो बी है कि नहीं इनके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। तो अगर मैं यहां पर बोलूं ऑल ए आर बी, तो आप बोलोगे कि भाई हम नहीं बता सकते कि पूरा का पूरा ए बी है, इसलिए यहां पर बोलेंगे कैन नॉट से। बट अगर मैं बोलूं हो सकता है, ऐसे होने की संभावना कि ए जो है पूरा का पूरा बी हो जाए, तो अगर इसमें पॉसिबिलिटी लग जाए all A R B is a possibility, तो उसको हम ट्रू कर देते हैं। तो हमेशा याद रखना जो कैन नॉट से होता है सिर्फ उसी में पॉसिबिलिटी ट्रू होता है, इसलिए यहां पर ऑल टॉय, पूरा का पूरा टॉय स्टैच्यू में आने की पॉसिबिलिटी है, तो ये डेफिनेटली क्या हो जाएगा, ट्रू। नेक्स्ट है some nodes are definitely not cases, कुछ नोड्स डेफिनेटली केसेस नहीं है। ये है नोड्स और यह है केस। मैंने क्या कहा कि स्टैच्यू का कुछ पार्ट नोड्स नहीं है, नोड जो है वो स्टैच्यू में आ सकता है पूरा का पूरा, तो वो केसेस में भी पूरा का पूरा आ सकता है, इसीलिए कुछ नोड जो है वो केसेस नहीं है डेफिनेटली, ये मैं नहीं बता पाऊंगा, ये मेरे लिए क्या हो जाएगा, कांट से सिचुएशन, तो ये हो जाएगा मेरे लिए can not say case. Clear, क्यों? क्योंकि नोड्स का कुछ पार्ट जो है वो केसेस में तो है, बट कुछ नोड्स का पार्ट, बाकी का जो नोड्स का पार्ट है वो केस में नहीं है डेफिनेटली, ऐसा बोल रहा है। तो मैं बोलूंगा भाई ये तो हमको, ये हम नहीं बता सकते कि नोड्स का जो बाकी पार्ट है वो केस में है कि नहीं, इसीलिए यहां पर ये क्या हो जाएगा, कैन नॉट से। क्लियर, और इसी में अगर पॉसिबिलिटी लग जाता तो ये भी ट्रू हो जाता। तो यहां पर अभी के लिए क्या है, कैन नॉट से फर्स्ट है ट्रू, इसीलिए ऑप्शन क्या जाएगा, डी, ओनली वन फॉलोज। चलिए नेक्स्ट यहां पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 16 जो स्टेटमेंट है ना, वो जो आपका 14 वाला स्टेटमेंट है उससे सेम है। क्लियर, और ये जो 17 वाला स्टेटमेंट है ये आपका 15 वाले क्वेश्चन से सेम है। तो अब हमको यहाँ पर वेन डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, इसी स्टेटमेंट से दो दो क्वेश्चन दे दिए। तो ये मेरा डायग्राम ऑलरेडी बना हुआ है, इसी डायग्राम को देख के मैं यहाँ पर इसके कंक्लूजन्स टिक करूंगा। चलिए पहला कंक्लूजन क्या है, some ships being trans is a possibility, कुछ शिप का ट्रांस होने की पॉसिबिलिटी है। ये है शिप और ये है ट्रांस। शिप और ट्रांस के बीच में कोई इंफॉर्मेशन है क्या? नहीं है। जब इंफॉर्मेशन नहीं है तो हमारा हर एक आंसर क्या होता है, कैन नॉट से। क्लियर, और जब कैन नॉट से होता है तो उसमें पॉसिबिलिटी लगता है तो क्या हो जाता है, ट्रू, इसीलिए ये हो जाएगा डेफिनेटली ट्रू। नेक्स्ट है no latch is a trans. अब देखिए ये है लैच और ये है ट्रांस।
यहां पर हमको पता है कि लैच जो है वो डॉल्फिन से कनेक्टेड नहीं हो सकता, कभी भी यहां पर कनेक्शन नहीं हो सकता। यहां पर क्या दिया है, नो, मतलब लैच जो है वो डॉल्फिन में नहीं जा सकता और डॉल्फिन जो है वो लैच में नहीं जा सकता। और मुझे पता है कि यहां पर जो ट्रांस है ना वो किसके अंदर है, डॉल्फिन के अंदर, तो ये पूरा का पूरा डॉल्फिन जो है वो लैच में नहीं जा सकता। क्लियर? तो ये तो ट्रांस है ना, ये भी कभी भी लैच में नहीं आ सकता, इसीलिए ये डेफिनेटली ट्रू हो जाएगा, नो लैच इज ट्रांस, क्योंकि जब ट्रांस लैच में नहीं जा सकता तो लैच भी ट्रांस में नहीं जा सकता, क्योंकि लैच जो है वो डॉल्फिन से ही कनेक्ट नहीं हो सकता तो ट्रांस से कैसे कनेक्ट होगा, इसलिए ये डेफिनेटली ट्रू हो जाएगा। अब दोनों ही सही हैं, इसलिए यहां पर ऑप्शन क्या जाएगा, D, both one and two follows. Next देखते हैं, अब यही ये फिफ्टींथ वाला यहां पर हमारा वेन डायग्राम है, तो इसमें पहला कंक्लूजन क्या है, ऑल नोड्स आर केसेस, पूरा का पूरा नोड्स केसेस है। तो ये नोड क्लियर और ये केस, नोड जो है वो केस में आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। यहां पर हमको सिर्फ और सिर्फ नोड और केस के बीच में सम का रिलेशन पता है, तो ऑल होने की पॉसिबिलिटी है, ऐसा हो सकता है बट डेफिनेटली नहीं, इसीलिए ऑल नोड्स आर केसेस को मैं बोलूंगा, ऐसा हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, इसलिए मेरे क्या हो जाएगा, कैन नॉट से। नेक्स्ट देखते हैं, no statue is a toy, statue toy नहीं है, ये स्टैच्यू और ये टॉय, भाई स्टैच्यू और टॉय तो कनेक्टेड दिख रहे हैं ना हमको, नोड जो है यहाँ पर आपके किसके अंदर है, टॉय के अंदर, और स्टैच्यू का कुछ पार्ट किसके अंदर है, नोड्स के अंदर, मतलब ये जो नोड्स का पार्ट है ये तो यहाँ पर टॉय का भी पार्ट है, तो टॉय और स्टैच्यू के बीच में सम का कनेक्शन हो गया, और जब कनेक्शन है तो नो तो कभी हो ही नहीं सकता, ये डेफिनेटली क्या हो जाएगा, फॉल्स। अब पहला कैन नॉट से है, दूसरा यहाँ पर फॉल्स है, तो कैन नॉट से का मतलब भी डज नॉट फॉलो होता है, क्योंकि कैन नॉट से को ट्रू तो हम करते नहीं, तो ये भी डज नॉट फॉलो है और फॉल्स को भी डज नॉट फॉलो बोलते हैं, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन क्या जाएगा हमारा, C, neither one not two follows. तो होप सो यहाँ पर चारों यहाँ पर आपके सिलोगिज्म के क्वेश्चंस आपको समझ में आया हो। चलिए अब यहाँ पर हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपका पजल है जिसमें टेन पीपल के बारे में दिया है, celebrate their birthday on of five months, Jan, March, April, June, November. Clear? देखिए वीडियो भले ही लेंदी है बट मजा आ रहा होगा यार, क्योंकि क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है तो मजा तो जरूर आएगा, ठीक है। और आपको ऐसे ही क्वेश्चंस यहाँ पर प्रैक्टिस करना है, पूरे क्वेश्चंस आप देखिए कि एग्जैक्टली एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस पूछा गया था, ठीक है। और उसके बाद फिर आप प्रीवियस ईयर के पेपर निकालिए और उसके बाद खुद से क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, मजा आएगा क्वेश्चन सॉल्व करने में, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को बनाने में कितना टाइम लगना चाहिए, अगर आपको यहाँ पर इस क्वेश्चन आपको दिखता है तो आप कितने टाइम में इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए कुछ कुछ क्वेश्चन तो यहाँ पर हमारे पास डेढ़ दो मिनट के अंदर सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है, डेढ़ दो मिनट के अंदर। बट कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिसके लिए ढाई से तीन मिनट भी लग जाते हैं। तो कुछ कुछ हमारे पास ऐसे क्वेश्चन है जो कम समय में हो रहे हैं, कुछ कुछ क्वेश्चन के लिए थोड़ा ज्यादा टाइम लग रहा है। और यहाँ पर अगर आप देखें तो 21 से 25 मतलब पांच क्वेश्चन यहाँ पर दिए हुए हैं, तो पांच क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अगर हम तीन मिनट दे देते हैं तो काफी है। और तीन मिनट के अंदर आप यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करके इसके पांचों क्वेश्चन के आंसर भी दे सकते हो, तो उससे ज्यादा टाइम यहाँ पर नहीं लगेगा और स्पीड बहुत अच्छी है, तो ये क्वेश्चन भी बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन आपको भले ही बड़ा दिख रहा हो बट एक्चुअल में ऐसा नहीं है, आपको अप्रोच पता होना चाहिए, बेस्ट अप्रोच पता होना चाहिए कि कैसे ऐसे क्वेश्चंस को हमको सॉल्व करना है। देखिए यहां पर हमको क्या दिया है, दस पर्सन दिए हैं, एक किसी का पंद्रह तारीख को आता है बर्थडे, किसी का बीस तारीख को ही आता है। क्लियर? तो जनवरी में पंद्रह और बीस तारीख, मार्च में पंद्रह और बीस, अप्रैल में पंद्रह और बीस, जून में पंद्रह और बीस, नवंबर में पंद्रह और बीस, तो यहाँ पर टोटल दस हो गए हमारे पास। क्लियर? अब देखिए <clears throat> जो डेट्स हैं हम मंथ के हिसाब से ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। जब भी आपके पास ऐसे बर्थ वाले क्वेश्चन आए, डेट्स वाले क्वेश्चन आए, जब भी आपके पास मंथ आते हैं तो मंथ से ही क्वेश्चन सॉल्व करना है और लाइन से यहाँ पर हमको सॉल्व करना है। क्लियर? तो देखिए <clears throat> जनवरी में दो पर्सन आएंगे, पंद्रह और बीस तारीख, तो यहाँ पर मैं लिखा जनवरी जैन, यहाँ पर फिफ्टीन और ये है ट्वेंटी, लाइन से यहाँ पर। फिर आएगा यहाँ पर मार्च, तो यहाँ पर आ जाएगा मार्च, फिर यहाँ पर फिफ्टीन और ये हो जाएगा ट्वेंटी। फिर यहाँ पर क्या दिया है अप्रैल, तो ये हो जाएगा अप्रैल, फिर यहाँ पर फिफ्टीन और यहाँ पर ट्वेंटी। फिर यहाँ पर क्या दिया है आपका जून, तो ये हो गया जून, इसमें भी फिफ्टीन और ट्वेंटी। फिर लास्ट में दिया है नवंबर, तो यहाँ पर भी फिफ्टीन और ट्वेंटी। क्लियर? चलिए अब यहाँ पर क्या लिखा है, फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। R celebrate birthday after Q, R Q के बाद बर्थडे सेलिब्रेट करता है, मतलब आर ऊपर होगा और क्यू नीचे होगा, तो हमको तो नहीं पता, तो यहाँ पर हम क्या कर लेंगे, किसी भी लाइन को दोबारा नहीं पढ़ना, इसलिए हम हिंट बना लेंगे, जिसमें मैं लिखूंगा कि आर जो है वो क्यू के बाद में बर्थडे सेलिब्रेट करता है, तो क्यू पहले आएगा और उसके नीचे कहीं ना कहीं कौन आएगा, आर, क्योंकि आर बाद में सेलिब्रेट कर रहा है क्यू के। ठीक है, फिर क्या लिखा है, L celebrate his birthday on fifteenth of the month which has thirty one days. अब थर्टी वन डेज आपको मंथ्स के डेट्स, डेज याद होने चाहिए। जैसे जैन में थर्टी वन डेज होते हैं, अप्रैल में थर्टी वन डेज होते हैं, अच्छा सॉरी मार्च में थर्टी वन डेज होते हैं, अप्रैल की बात करूं तो तीस, जून की बात करूं तो भी तीस और नवंबर की बात करूं तो भी तीस। मतलब जो एल का बर्थडे है वो या तो जनवरी में आएगा या तो मार्च में आएगा। तो फर्स्ट केस में ले लिए जनवरी और दूसरा केस में ले लिए यहाँ पर मार्च, तो दोनों में फिफ्टीन को यहाँ पर मुझे रखना पड़ेगा क्योंकि फिफ्टीन को आता है। फिर लिखा exactly two person celebrate their birthday between L and P. L और पी के बीच में दो लोग एग्जैक्टली बर्थडे सेलिब्रेट किए। देखिए अगर मैं फर्स्ट केस लूं तो एल जो है सबसे ऊपर है, तो पी जो है वो कहां आ जाएगा, मार्च ट्वेंटी में, और एल जो है यहां पर मार्च फिफ्टीन में रखूंगा तो पी ऊपर तो आ ही नहीं पाएगा क्योंकि सिर्फ दो बचे, तो पी फिर से नीचे आएगा एक और दो, तो अप्रैल बीस। क्लियर? नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, exactly three person celebrate their birthday between P and O. P और ओ के बीच में एग्जैक्टली तीन लोग बर्थडे सेलिब्रेट किए। अगर मैं फर्स्ट केस की बात करूं, देखिए ओ ऊपर तो आ नहीं पाएगा तो नीचे आएगा, तो एक हो जाएगा फिफ्टीन अप्रैल, एक ट्वेंटी अप्रैल और एक फिफ्टीन जून, तो यहां पर ट्वेंटी जून को मुझे किसको रखना पड़ेगा, ओ को, तो ये रख लिया। अगर मैं सेकंड केस की बात करूं तो देखिए नीचे भी आ सकता है ऊपर भी आ सकता है, तो दोनों केस यहां पर हमको लेके चलना पड़ेगा। तो ऊपर भी रख सकता हूं तो फिफ्टीन अप्रैल, ट्वेंटी मार्च और एक हो गया फिफ्टीन मार्च, फिर यहाँ पर ओ, और नीचे भी रख सकता हूं तो यहाँ पर पंद्रह जून, बीस जून और पंद्रह नवंबर, तो यहाँ पर आ जाएगा ओ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, M celebrate birthday just before T but not in June और नवंबर। एम जो है वो टी के जस्ट पहले बर्थडे मनाया, मतलब एम और टी साथ में आएंगे, एम ऊपर और टी जस्ट उसके नीचे, क्योंकि एम सेलिब्रेट किया birthday just before T, T के जस्ट पहले।
बट वो कौन कौन से मंथ नहीं है, जून और नवंबर। तो जून और नवंबर में यहाँ पर एम और टी नहीं आएंगे, ठीक है। और आगे क्या लिखा है, also both M and T celebrate a birthday in same month, और इनको सेम मंथ में भी रखना है। अब देखिए एम और टी को मुझे सेम मंथ में रखना है और जून और नवंबर नहीं होना चाहिए। अगर मैं फर्स्ट केस की बात करूं तो फर्स्ट केस में देखिए जैन में रख नहीं पाऊंगा, मार्च में रख नहीं पाऊंगा, तो सिर्फ बचा क्या, अप्रैल, तो अप्रैल में एम और टी को रख लिया। अगर मैं सेकंड केस की बात करूं, मान लो ओ को मैं यहां पर रखा, ओ यहां पर नहीं है इस केस में, ठीक है। अगर ओ जैन में है तो एम और टी को जैन में तो नहीं रख पाऊंगा। अच्छा, एम और टी को मार्च में भी नहीं रख पाऊंगा क्योंकि मार्च में एल आ गया, ठीक है। एम और टी को मैं अप्रैल में भी नहीं रख पाऊंगा क्योंकि पी आ गया है, और जून और नवंबर में होगा नहीं तो ऑब्वियस सी बात है ओ यहां पर हो ही नहीं सकता, क्लियर। तो ओ को मैं कहां रखूंगा इस केस में, नवंबर 20 में। तो अगर ओ यहां है तो देखिए जून और नवंबर में तो चेक नहीं करेंगे, अप्रैल में तो पी है इसलिए एम और टी को रख नहीं पाऊंगा, मार्च में एल है इसलिए यहां पर भी नहीं आ पाएगा, तो सिर्फ कहां बचा तो वो है जैन। तो एम जो है वो कहां आ जाएगा 15 जैन, और टी कहां आ जाएगा तो 20 जैन। तो होप सो ये चीज समझ में आया हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहां पर क्या लिखा है, the number of person celebrating a birthday before O is same as the number of person celebrating birthday after N. O के पहले जितने लोग का बर्थडे हुआ है, ओ के पहले मान लो एक्स पर्सन का बर्थडे हुआ है, तो यहां पर लिखा हुआ है कि एन के बाद भी एक्स नंबर का बर्थडे होना चाहिए। तो ओ के ऊपर मान लो यहां पर तीन पर्सन का बर्थडे हुआ है, तो एन के बाद भी तीन पर्सन का बर्थडे होना चाहिए। अगर फर्स्ट केस की बात करें, ठीक है, अगर फर्स्ट केस की बात करें तो ओ जो है यहां पर है, ओ के पहले कितने लोग का बर्थडे हुआ है, एक, फिर टी, फिर एम, फिर पी, चार हो गए, फिर पांच, छह और सात। तो ओ के पहले सात लोग का बर्थडे हुआ है। इसका यह मतलब हुआ कि एन के बाद सात लोग का बर्थडे होना चाहिए। तो सात लोग का बर्थडे होना चाहिए मतलब एम को कहां रखूंगा मैं, 15 मार्च में, क्लियर। तभी तो सात लोग आएंगे, एक हो गया पी, फिर एम, फिर टी, फिर एक पर्सन, फिर ओ, फिर यहां पर दो पर्सन। तो यहां पर एन को मुझे कहां रखना पड़ेगा, 15 मार्च में। तो ओ के ऊपर सात लोग, एन के नीचे सात लोग, same number of person. Second case की बात करूं, सेकंड केस में ओ कहां है, देखिए ओ जो है सबसे नीचे है, तो ओ के ऊपर कितने लोग का बर्थडे हुआ है, नाइन परसेंट। तो एन के नीचे कितने परसेंट का बर्थडे होना चाहिए, नाइन परसेंट। तो एन को मैं टॉप में रखना पड़ेगा, बट एन टॉप में नहीं आ पाएगा क्योंकि यहां पर कौन है, ऑलरेडी एम। तो ये केस मेरा क्या हो जाएगा, कैंसल आउट। तो ये चीज आपको समझ में आया हो, ये बहुत आसानी से कैंसल आउट हो गया। नेक्स्ट यहां पर देखते हैं, both U and S celebrate a birthday in the same month, U और एस सेम मंथ में है, and U celebrate birthday before S. तो यू पहले आएगा, बाद में एस आएगा, और इनको सेम मंथ में रखना है। तो इस केस में सेम मंथ में जगह कौन सा है, तो सिर्फ और सिर्फ कौन सा है, तो वो है नवंबर। नवंबर में यू को 15 में रखूंगा और एस को 20 में, क्योंकि सेम मंथ और तो कोई बचा नहीं था। और देखिए जो फर्स्ट हिंट बचा था ना, क्यू ऊपर आर नीचे, तो क्यू को मैं 20 जैन को रखूंगा और आर को मैं यहाँ पर 15 जून को रखूंगा। तो ये मेरा सॉल्यूशन हो गया। ऐसे क्वेश्चंस के लिए भी ज्यादा टाइम आपको नहीं लगेगा। अब इसके हम आंसर्स दे देते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन क्या लिखा है, who celebrate a birthday on 15 April. 15 April को किसका बर्थडे था, तो 15 अप्रैल को मुझे दिख रहा है यहाँ पर एम का बर्थडे था। चलिए तो यहाँ पर ऑप्शन जाएगा ए।
Who celebrate a birthday just after R, R के जस्ट बाद किसका बर्थडे था? आर के जस्ट बाद ओ का बर्थडे था। क्लियर? तो यहाँ पर मेरा ऑप्शन क्या जाएगा? D option O. नेक्स्ट है who celebrate her birthday before M, M के बिफोर किसने, या एम के पहले किसने यहाँ पर अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया है? तो एम के पहले किसने बर्थडे सेलिब्रेट किया है? P N Q L, P N Q L, ठीक है, पी एन क्यू एल ये हमारा है, पी एन क्यू एल, इन चारों ने यहाँ पर बर्थडे सेलिब्रेट किया है। ऑप्शन सिर्फ मुझे ए दिख रहा है, क्यों? बाकी पी एन और यहाँ पर एल तो है नहीं, ठीक है, तो ये सब उसके बाद सेलिब्रेट किए हैं, सिर्फ क्यू जो है यहाँ पर जो ऑप्शन में दिख रहा है क्यू, वो उसके पहले यहाँ पर बर्थडे सेलिब्रेट किया है। नेक्स्ट है how many people celebrate their birthday between Q and O, Q और ओ के बीच में कितने लोग बर्थडे सेलिब्रेट किए हैं? ये है क्यू, यहाँ पर है क्यू ट्वेंटी जैन और आ, क्या लिखा था ओ एंड क्यू ना, तो क्यू जो है वो ट्वेंटी जैन है और ओ कहाँ है तो वो है ट्वेंटी जून। इनके बीच में कितने लोग बर्थडे सेलिब्रेट किए हैं? तो देखिए इनके बीच में अगर काउंट करेंगे एन पी एम तीन हो गया, फिर टी हो गया चार, फिर आर हो गया पांच, मतलब ऑप्शन क्या जाएगा फाइव, ऑप्शन बी जाएगा, पांच लोग उसके बीच में बर्थडे सेलिब्रेट किए हैं। नेक्स्ट है who celebrate their birthday just before P, P के जस्ट पहले किसने बर्थडे सेलिब्रेट किया? पी के जस्ट पहले मुझे दिख रहा है एन, ये पी के जस्ट पहले एन ने बर्थडे सेलिब्रेट किया है, तो ऑप्शन यहां पर जाएगा ए, ऑप्शन ए। क्लियर? तो ये पांचों क्वेश्चन सॉल्व करने में ज्यादा समय नहीं लगता हमको, बहुत कम समय में ऐसे क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। चलिए अब देखते हैं आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन। टोटल 40 क्वेश्चन है, बट बाकी ऐसे क्वेश्चन थे जो बहुत आसान थे, ऐसे क्वेश्चंस मैंने नहीं लिया है, ठीक है, बाकी हमने काफी सारे क्वेश्चंस यहाँ पर सॉल्व कर लिए हैं, तो ऐसे ही क्वेश्चंस आपके पास आते हैं। चलिए अब ये जो है आपका कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन ओल्ड पैटर्न का, क्लियर, कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन है, बहुत आसानी से ऐसे क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। चलिए यहाँ पर हमको बताना है first what is the code of crowd, crowd का कोड बताना है। तो हम क्या करेंगे, क्राउड का कोड बताना है। सबसे पहले यहाँ पर ये, ये सारे सेंटेंस है, क्लियर, कितने सेंटेंस दिए हैं, पांच सेंटेंस, पांच सेंटेंस दिए हैं, तो आप यहाँ पर क्राउड ढूंढिए। क्राउड मुझे सिर्फ और सिर्फ किसमें दिख रहा है, यहाँ पर दिख रहा है थर्ड सेंटेंस में। क्लियर, थर्ड सेंटेंस में क्राउड है। मैं नंबरिंग कर लेता हूँ, ये हो गया वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर और ये हो गया फाइव। तो मुझे थर्ड सेंटेंस में क्राउड दिख रहा है। अब क्राउड का कोड क्या क्या हो सकता है, D I C, V R U, ठीक है, M I T I, S I K, इन्हीं चारों में से होगा। अब क्या करेंगे, क्राउड और कहीं नहीं दिख रहा है, तो मैं क्या करूं, इन, द और कैपिटल, इनका यहां पर मैं कोड निकालूंगा। क्लियर, इनके कोड्स मिल जाएंगे तो यहां पर क्राउड का हमको पता चल जाएगा। चलिए, तो इन का यहां पर अगर मैं देखूं तो इन कहां कहां दिख रहा है, इन मुझे एक तो थर्ड में दिख रहा है और सेकंड में दिख रहा है, यहां पर इन है और यहां पर इन है, दोनों में इन ही कॉमन है। क्लियर, अगर आप सेकंड और थर्ड देखें तो दोनों में इन कॉमन है, मतलब यहां पर ऐसा एक कोड होगा जो दोनों में कॉमन होगा। तो क्या कोड दिख रहा है, तो मुझे दिख रहा है डी आई सी, तो दोनों में डी आई सी कॉमन है, मतलब इन के लिए डी आई सी है। ये जो भी आपको पता चलते जा रहा है उसको भी लिखते चलना है, सिर्फ क्राउड का निकालना है, बाकी को ध्यान नहीं देना, ऐसा नहीं करना है। क्लियर, क्वेश्चन सॉल्व करते करते बाकी कोड्स भी हमको पता चलते जाता है, इससे टाइम बहुत ज्यादा बच जाता है। इन का पता चल गया। चलिए अब देखते हैं द और कैपिटल का।
अगर आप देखें तो द कैपिटल जो है ना वो ऊपर में भी फर्स्ट सेंटेंस में भी द कैपिटल है, तो द कैपिटल यहां पर भी है, द कैपिटल यहां पर भी है। तो द और कैपिटल के लिए यहां पर कौन कौन सा जो है सेम दिख रहा है, तो यहां पर देखिए एक तो वी आर यू और एम आई टी आई, यहां पर V are U M I T I. तो अगर मैं देखूं बताऊं तो द और कैपिटल इनके लिए अभी हमको नहीं पता इन दोनों में से किसके लिए क्या है, बट इतना पता है इन दोनों का कोड जो है एक है वेरू वी आर यू और एक है एम आई टी आई। क्लियर? तो इसका यह मतलब हुआ कि एस आई के जो बचा ये किसके लिए होगा, क्राउड के लिए। तो यहां पर हमारा आंसर क्या आ जाएगा, बी। तो मैं यहां पर लिख लेता हूं कि जो क्राउड है उसका कोड क्या निकल के आ गया, एस आई के। ठीक है, बाद में और काम आते हैं। फिर है what can be the code of festival in India. Festival in India का कोड बताना है। अब देखिए इन का तो ऑलरेडी पता चल गया है डीआईसी। तो डीआईसी आपको कहां कहां दिख रहा है, अगर आप ऑप्शन ए में देखें तो ऑप्शन ए में डीआईसी नहीं है, अगर बी देखें तो डीआईसी नहीं है, सी देखें तो डीआईसी है, डी देखें तो डीआईसी है, और ई देखें तो भी डीआईसी नहीं है। मतलब सी और डी है, सिर्फ इन्हीं में से कोई एक होगा। चलिए अब यहां पर अगर मैं बात करूं फेस्टिवल और इंडिया की, तो देखिए फेस्टिवल आपको कहां दिख रहा है, यहां पर मुझे फेस्टिवल दिख रहा है, ठीक है, फोर्थ में यहां पर फेस्टिवल दिख रहा है और सेकंड में यहां पर फेस्टिवल दिख रहा है। बाकी अगर आप देखें ना इंडिया, तो इंडिया यहां पर दिया ही नहीं है, कहीं पर भी इंडिया नहीं दिया है। जब इंडिया नहीं दिया है तो उसका ऐसा कोड लिया गया होगा जो कहीं पर भी यूज नहीं हुआ होगा, इस क्वेश्चन में कहीं पर भी वो कोड यूज नहीं हुआ होगा। अगर आप देखें V I J, V I J यहां पर भी यूज हो चुका है, क्लियर, वी आई जे यहां पर भी है सेकंड में, ठीक है, तो वी आई जे जो है वो इंडिया का कोड तो नहीं हो सकता, डी आई सी इन का है, और जेड डबल ई अगर मैं बात करूं तो ये जो जेड डबल ई है ना यही इंडिया का कोड हो जाएगा फिलहाल के लिए इस क्वेश्चन के लिए। और अगर आप सी की ऑप्शन सी की बात करें तो वी आई जे भी है, डी आई सी भी है, बट एस आई के है, और एस आई के क्राउड के लिए, मतलब फेस्टिवल इन इंडिया का कोड सी तो हो ही नहीं सकता क्योंकि एस आई के है, एस आई के तो क्राउड के लिए, मतलब डी ऑप्शन मैं टिक कर दूंगा। यहां पर मुझे चेक करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं यहां पर क्या कर दूंगा, यहां पर ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट यहां पर देखते हैं question number thirty one, what is the code of festival in India crowd capital. Festival in India crowd capital का मुझे कोड चाहिए। चलिए festival in India crowd capital, अगर हम बात करें इनका, इनका कैपिटल कोड है डीआईसी, क्राउड की बात करूं तो क्राउड का है एस आई के, क्लियर। और कैपिटल की बात करें तो कैपिटल का या तो वेरू है या तो एम आई टी आई है, ठीक है, तो कैपिटल के लिए या तो वेरू यूज किया होगा, ठीक है, या फिर एम आई टी आई यूज किया होगा। फेस्टिवल की अगर मैं बात करूं तो अगर आप देखें यहां पर ऑप्शन थर्टी क्वेश्चन में, अगर आप थर्टी नंबर, तो देखिए थर्टी नंबर क्वेश्चन में यहां पर वी आई जे यूज हुआ था, ये वी आई जे ही फेस्टिवल के लिए कोड था, हमको ढूंढने की जरूरत नहीं है। तो फेस्टिवल के लिए कोड क्या आ गया हमारे लिए, वी आई जे, तो मतलब फेस्टिवल के लिए वी आई जे है, डी आई सी जो है वो इन के लिए है, एस आई के जो है क्राउड के लिए है, और वी ई आर यू या एम आई टी आई जो है वो कैपिटल के लिए है। तो इंडिया के लिए तो हमको दिया ही नहीं है, तो अब इन्हीं में से यहाँ पर कुछ ना कुछ होगा। मतलब फेस्टिवल के लिए वी आई जे, इन के लिए डी आई सी, इंडिया का नहीं पता है, क्राउड के लिए हमको पता है एस आई के, और कैपिटल के लिए वी ई आर यू और एम आई टी आई। ठीक है, अब अगर मैं देखूं वी आई जे और डी आई सी कहां कहां है, तो वी आई जे और डी आई सी तो सारे सारे यहां पर ऑप्शंस में है। ठीक है, अब अगर मैं बात करूं एस आई के, एस आई के कहां है, तो एस आई के भी सारे में है। ठीक है, अब ये तो हमको पता चल गया कि फेस्टिवल इन और इंडिया इन, ये ठीक है, फेस्टिवल इन और क्राउड। इंडिया और कैपिटल की बात करूं, देखिए कैपिटल के लिए तो वेरू है या तो मीटी है, एम आई टी आई. यहां पर देखिए ऑप्शन ए में दोनों है, वी आर यू और एम आई टी आई, तो ऑप्शन ए तो हो नहीं सकता क्योंकि इंडिया के लिए कहीं पर भी नहीं है। अगर बी ऑप्शन देखूं ना तो ये जे ए आई है ना, जे ए आई, अगर आप यहां पर देखें कहीं पर भी जे ए आई यूज हुआ है क्या? हाँ बिल्कुल हुआ है, ये जो है जे ए आई यूज हुआ है, मतलब ये इंडिया के लिए कोड हो ही नहीं सकता। क्लियर, इंडिया तो है ही नहीं हमारे पास। ठीक है, तो ये जो जे ए आई है ये तो द के लिए है, कैपिटल ऑफ ये दिल्ली किसी के लिए भी होगा, बट ये इंडिया के लिए नहीं होगा। इसका मतलब ये ऑप्शन बी भी मेरा गया। सी की अगर मैं बात करूं तो देखिए V U V R U है और इसके साथ वी आई के आई है। वी आई के आई क्या इंडिया का है? तो वी आई अगर के आई की बात करें तो यहाँ पर भी वी आई के आई है, यहाँ पर भी वी आई के आई है, मतलब वी आई के आई जो है वो दिल्ली के लिए होगा। क्लियर, यहाँ पर भी दिल्ली है और यहाँ पर भी दिल्ली है, तो वी आई के आई दिल्ली के लिए होगा, मतलब दिल्ली तो है ही नहीं, ऑप्शन सी भी गया मेरा। अब बचा डी और ई। डी और ई में देखिए एम डबल ई यूज हुआ है, मतलब यही इंडिया के लिए होगा क्योंकि एम डबल ई तो कहीं पर भी यूज नहीं हुआ है। और ये जो टी आई एफ है ना, ये कभी भी कैपिटल के लिए नहीं हो सकता क्योंकि कैपिटल के लिए या तो वी ई आर यू होगा या तो एम आई टी आई होगा, इसलिए ऑप्शन ई मेरा करेक्ट हो जाएगा। तो क्योंकि यहाँ पर मुझे एक्सप्लेन करना था इसीलिए यहाँ पर टाइम लगता है, बाकी अगर ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आप बहुत जल्दी सॉल्व कर लेंगे। क्लियर, चलिए अब नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं last question, what is the code of capital. Capital के लिए कोड हमको पता ही नहीं है क्योंकि यहाँ पर वी यू आर यू या फिर एम आई टी आई होगा, तो इसीलिए ऑप्शन क्या जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन बी वी आर यू और एम आई टी आई. क्लियर, तो ये था हमारे, ये थे आपके पास 32 क्वेश्चंस जिसका यहाँ पर हमने सॉल्यूशन देखा। ऐसे ही क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है जब आप यहाँ पर RRB PO एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। और आपने देखा होगा कि क्वेश्चन ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, अगर आपकी स्पीड है तो आप बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पर कम समय में सॉल्व कर सकते हो। और अगर मैं रीजनिंग की बात करूं तो रीजनिंग में अगर 40 क्वेश्चन है तो अगर आप 20 मिनट रीजनिंग के लिए, 20 से 22 मिनट अगर रीजनिंग के लिए देते हैं, अगर 45 मिनट्स में, ठीक है, 20 से 22 मिनट देते तो 20 मिनट में रीजनिंग के मैं बोल सकता हूं कि आप 30 प्लस क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। 30 प्लस क्वेश्चन आप आराम से सॉल्व कर सकते हो 20 मिनट के अंदर, मतलब 32 से 35 तक के क्वेश्चन आप आराम से 20 मिनट में सॉल्व कर सकते हो। अगर आपकी स्पीड अच्छी, आपकी एक्यूरेसी अच्छी, तो बहुत कम समय में ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। आपने देखा होगा कोई भी क्वेश्चन ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था। तो आप अपनी प्रैक्टिस जारी रखिए, ऐसे ही क्वेश्चंस आपको यहाँ पर सॉल्व करना है। तो तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद ही ये था कि मैं आप सबको यहाँ पर बताऊं कि कैसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम से पूछे जाते हैं और उसको हमको अप्रोच कैसे करना चाहिए, कौन से ऐसे क्वेश्चंस है जिसको हमको कम समय में यहाँ पर सॉल्व करना है, किस क्वेश्चंस के लिए हम थोड़ा सा टाइम दे सकते हैं और हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए। तो तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज यार लाइक जरूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर जरूर कीजिए। और तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.